Hello everyone, welcome to yet another episode of Mentors Gyan. आज हमारे साथ एक लेजेंड बैठी हुई हैं जिन्होंने खुद 22 साल की एज में इस एग्जामिनेशन को CGPSC जैसे कठिन एग्जामिनेशन को क्रैक किया हुआ है। So let's welcome Ruchi Sharma ma'am. Hello ma'am.
Hello.
Ma'am, आपके लिए बहुत सारे रिक्वेस्ट आ रहे थे। आपका सीक्रेट आज आपको सब कुछ शेयर करना है, कैसे इस एग्जाम की तैयारी करें एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंटली कि सर्विस में आ जाने के बाद क्या-क्या होता है आपके लाइफ में, कैसे आप पूरे सिचुएशंस को डील करते हैं, सब कुछ डिटेल में जानेंगे। पर सबसे पहले आप अपने बारे में बताइए।
अ, मेरा नाम रुचि शर्मा है। मैं वर्तमान में रायपुर डिप्टी कलेक्टर के रूप में पोस्टेड हूँ। मैं रहने वाली बिलासपुर की हूँ और मेरी सर्विस लाइफ में मैं इसके पहले रायपुर से पहले मैं रायगढ़ में, मुंगेली में और गरियाबंद में पोस्टेड थी।
पोस्टिंग थी आप।
जी।
सबसे पहली बात है कि सोचा कैसे कि CGPSC एग्जामिनेशन की तैयारी करेंगे, क्योंकि आप इंजीनियरिंग बैकग्राउंड की रही हैं और नॉर्मली ऐसा रहता है कि वो सोचते हैं कि गेट इंजीनियरिंग सर्विसेज फील्ड में जाएंगे, तो आपको ये थॉट कैसे आया कि मुझे सिविल सर्विसेज की तैयारी करनी है?
Uh, मैं मैं पहले क्लियर थी, टेंथ में ही मैंने क्लियर थी कि मुझे सिविल सर्विसेज के एग्ज़ाम में अपीयर करना है।
हम्म।
तो उस टाइम पे मैं एक मैगज़ीन आती थी, दैनिक भास्कर में एक मैगज़ीन आता था युग भास्कर करके, तो उसमें एक आर्टिकल था, आर्टिकल आया हुआ था कि यूपीएससी का एग्ज़ाम अपन जब अपीयर करते हैं तो उसकी बेसिक क्वालिफिकेशन क्या होती है, जो डाउट्स जो एक बच्चे के मन में होता है कि मुझे अगर यूपीएससी का तैयारी करना है या पीएससी का तैयारी करना है तो क्या बेसिक क्वालिफिकेशन होती है, क्या चाहिए होता है, तो उसमें एक अच्छा, बहुत अच्छा आर्टिकल आया हुआ था और उसमें सारे डाउट्स का उन्होंने लिया हुआ था बहुत सारे बच्चों से।
हम्म। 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 हम्म।
तो उसमें एक ये एक लाइन ये भी थी कि इंजीनियरिंग बैकग्राउंड से बहुत सिलेक्शन होता है, तो और दैट्स वाई, और मेरी फैमिली में मोस्टली इंजीनियर्स थे, तो मेरे लिए ये आसान था, मुझे मैथ्स भी पसंद था, तो फिर मैंने इलेवेंथ में फिर मैथ्स लिया और इंजीनियरिंग से ग्रेजुएशन किया और जैसे ही मेरा ग्रेजुएशन कंप्लीट हुआ मैं पीएससी की तैयारी करने लग गई और फिर फर्स्ट अटेम्प्ट में मेरा 216 रैंक आया और सेकंड अटेम्प्ट में मेरा फिर थर्ड रैंक आया।
हम्म, हम्म, हम्म। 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 हाँ।
जी।
मतलब बहुत बड़ी बात होती है कि आप इतने कम एज में आप सिलेक्ट हो जाती हैं। तो आपको पता था इस एग्ज़ाम के बाद होता क्या है, क्या-क्या दायित्व रहते हैं, क्या-क्या करना पड़ता है, कि बस आप पढ़े निकला और आप जॉब ज्वाइनिंग के बाद समझ में आया कि क्या-क्या करना रहता है?
<laughs> रियलिटी में तो ये है कि जॉब के बाद में ही समझ में आया, सिलेक्शन के बाद में ही समझ आया कि वास्तव में क्या होता है।
हम्म।
एक्चुअली में क्या होता है कि हम सिलेक्शन से पहले हमको पता भी नहीं होता है कि हमको क्या काम करना होता है, सिलेक्शन के बाद हमारे पास क्या क्या दायित्व आते हैं, हमको उतना ज़्यादा हमारे पास में पिक्चर क्लियर नहीं होती है।
हम्म।
तो हमको बस इतना पता होता है कि हम सेलेक्ट होके जाएँगे, हमारे पास एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी रहती है, हम सोसाइटी के लिए कुछ काम कर सकते हैं, हमारे पास स्कोप रहता है, हमारे पास संसाधन रहते हैं, हमारे पास में वो पूरी मशीनरी रहती है, सिनारियो रहता है हमारे पास में कि हमको वो सारी चीज़ें हमारे फेवर में हो जाती हैं और हम अगर सोसाइटी के लिए अगर कुछ काम करना चाहते हैं, किसी के लिए कुछ काम करना चाहते हैं, तो हम ईजी में ईजिली गोइंग हम वो चीज़ काम को कर सकते हैं। ये चीज़ अपने को पता होती है नॉर्मल, लेकिन जब आप सेलेक्ट होके आते हैं, फिर आप इस फील्ड में आते हैं, फिर आपको फिर एक्चुअल में चीज़ें फिर समझ में आती है कि वास्तव में क्या रियलिटी है, क्या चैलेंजेस हैं, क्या काम करते हैं, कैसे काम करते हैं, क्या क्या दायित्व होते हैं आपके पास में।
हम्म।
आप आप आते तो डिप्टी कलेक्टर के रूप में हम, जैसे मैं अपनी बात करूँ, आप आते तो डिप्टी कलेक्टर के रूप में हैं, लेकिन आपकी भूमिकाएँ बहुत अलग अलग होती हैं। आप कभी तहसीलदार बनते हैं, कभी आप जनपद सीईओ बनते हैं, कभी आप प्रभारी अधिकारी बनते हैं, अलग अलग डिपार्टमेंट्स के प्रभारी बनते हैं, फूड के प्रभारी बनते हैं, एजुकेशन के बनते हैं, कभी आप समाज कल्याण के प्रभारी बनते हैं, कभी आप निगम में अपनी सेवाएँ देते हैं, कभी आप मंत्रालय में अपनी सेवाएँ देते हैं। फिर वो पूरा सिनारियो जो उसका वृहद रूप में समझ में आया, वो तो जॉब में आने के बाद ही समझ में आया कि किस किस प्रकार से काम किया जाता है।
ये आता है एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन मैम, कैसे ये फील्ड डिफरेंट है बाकी फील्ड से? जैसे आप एक इंजीनियर के थ्रू आप किसी पावर प्लांट में वर्क कर सकते हैं या किसी भी सेक्टर पे जा सकते हैं। एक डॉक्टर के रूप में आप एक हॉस्पिटल में सर्व कर सकते हैं लोगों के साथ, और ऐसी वेरियस अदर फॉर्म्स रहते हैं जैसे सीए वगैरह हो गया। तो सिविल सर्विसेज कैसे इससे डिफरेंट है?
सिविल सर्विसेज एक्चुअली में आपको इन सभी जो भी आपके आपने अभी नाम लिया वो सब क्या होते हैं, जैसे आप डॉक्टर हैं तो आपका पूरे बैसठ साल की एज तक ही आप उसी लाइन पे काम करेंगे।
हम्म। हम्म।
आपका फील्ड एक निश्चित है कि आप, आप जैसे मान लीजिए आप स्त्री रोग विशेषज्ञ हैं तो आपको पता है कि आप पूरी लाइफ लॉन्ग आप वही काम करने वाले हो।
हम्म। हम्म।
आप इंजीनियर हैं तो आपको भी पता है, आप जिस भी फील्ड के इंजीनियर, मान लो आप बॉयलर इंजीनियर हो तो आपको पता है कि आप पूरे बैसठ साल तक क्या काम करने वाले हो। इसमें ऐसा नहीं होता, इसमें आपकी अपॉर्चुनिटीज़ बहुत बहुत सारी होती है आपके पास में, स्कोप भी बहुत सारा होता है। आप अलग अलग फील्ड में अलग अलग काम करते हैं, आप पूरे एसोसिएट होते हैं, इसमें सारी चीज़ें आपके साथ एसोसिएट होती है। तो ये इस वजह से इसका वृहद रूप हो जाता है, बड़ा रूप हो जाता है और इसमें संसाधन भी आपके पास में होते हैं, तो ये आपको वो स्कोप भी देता है, अपॉर्चुनिटी भी देता है, इसलिए ये अन्य सर्विसेज से ही अलग होता है।
हम्म। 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 मैम क्या चीज़ अट्रैक्ट करती है इस पोस्ट के लिए? मतलब जो आप उस समय सोचा करते थे और अभी जब आप देखते हैं तो क्या वो अट्रैक्शन, मतलब क्या था जो आपको लेके आया कि इस पोस्ट के लिए?
इसका अट्रैक्शन तो ये है कि जब आप कभी भी किसी भी सिविल सर्विसेज में जो अधिकारी आप जब उनको देखेंगे तो आपको समझ में आ जाता है कि वो अधिकारी अगर वो कुछ करना चाह रहा है सोसाइटी के लिए तो उसके पास में किसी भी तरीके की बाधक तत्व नहीं है।
हम्म।
मतलब आप अगर मान लीजिए आप बिजनेसमैन हैं, आप मान लीजिए आप कुछ अच्छा काम करना चाह रहे हैं, स्कूल में कुछ चीज़ डोनेट भी करना चाह रहे हैं, लेकिन आपको वो काम करने से पहले बहुत सारे परमिशंस लेने पड़ते हैं, बहुत सारी चीज़ें आपको लाइन अप करनी पड़ती है, आपके लिए उतना आसान नहीं होता वो चीज़।
हम्म।
लेकिन जब आप सिविल सर्विसेज में आ जाते हैं, आप एक एसडीएम के रूप में कार्य कर रहे होते हैं, जनपद सीईओ के रूप में कार्य कर रहे होते हैं, कलेक्टर के रूप में कार्य कर रहे होते हैं, निगम के रूप में कार्य कर रहे होते हैं, और अगर आप वो स्कूल के लिए सेम काम अगर आप कुछ करना चाहते हैं तो आपके लिए आसान होता है, आपको किसी से परमिशन लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती।
हम्म।
आप चाहते हैं वहाँ पे आ, आ, कुछ अच्छा करना बच्चों के लिए, हो सकता है आपको ये लगे कि मुझे यहाँ पे डिजिटल बोर्ड लगा के बच्चों के लिए ई लर्निंग फैसिलिटी शुरू करनी है, उनके लिए I I T J double E की कुछ जो कोचिंग्स हैं वो मेरे को वहाँ पे स्टार्ट करना है, बच्चों के एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ के लिए मुझे कुछ काम करना है, तो आपको किसी से परमिशन लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती।
हम्म। हम्म।
आप वो काम को वहाँ पे आपके पास में संसाधन भी उपलब्ध होते हैं, आप वो काम बहुत ईजिली कर सकते हैं। और ये इस जॉब की बहुत खूबसूरत चीज़ है।
बहुत सही बात है। कैसा था वो दिन जिस दिन रिजल्ट आया था? थोड़ा वो दिन को एक्सप्लेन करिए, आप क्या कर रहे थे, क्या हुआ था, किसको फ़ोन लगाया, क्या क्या किया?
<laughs> वो दिन तो बहुत मतलब ऐसा था कि मैं जिस चीज़ की कल्पना भी नहीं की थी और आज तक वो दिन नहीं भूल पाई हूँ।
हम्म।
मुझे याद है साढ़े सात बजे रिज़ल्ट आना आया था हमारा। और मैं एक्चुअली में क्या होता है कि जो टॉपर्स का रिज़ल्ट होता था उस टाइम पे, हम लोग के टाइम पे, वो पहले आ जाता था और उसके बाद बाकी रिज़ल्ट आते थे। तो सवा सात बजे मेरे को फ़ोन आया, भैया का फ़ोन आया। मैंने जो फॉर्म्स वगैरह था उसमें उन्हीं का नंबर दिया हुआ था, तो उनको फ़ोन आया, मेरे भैया को फ़ोन आया, एक्चुअली मैं दैनिक भास्कर से उनको फ़ोन गया, ठीक है, कि आ, आ, रुचि शर्मा से बात हो सकती है क्या, उनका सिलेक्शन हो गया है, थर्ड रैंक आया है करके।
अच्छा। हम्म।
तो फिर अब चूँकि उनका नंबर था तो उन्होंने मुझे कॉल किया, उन्होंने बताया कि रुचि तेरा रिजल्ट आ गया है और थर्ड रैंक आया है। बोली भैया मैं मजाक के बिल्कुल मूड में नहीं हूँ, आप फ़ोन रखो, अभी मेरा रिजल्ट आने वाला है।
हम्म।
और मैं उस चीज़ पर बिल्कुल बिलीव नहीं की। उसका बोले अरे नहीं सच में शायद तेरा थर्ड रैंक आया है, मुझे पेपर वालों का फ़ोन आया था, न्यूज़पेपर से मुझे फ़ोन आया था, और तू एक बार देख अपना रिजल्ट।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैं बोली अभी आया ही नहीं है, मैं क्या देखूं अभी, अभी रखो अभी फ़ोन, मेरा अभी दिमाग खराब मत करो।
हम्म। हम्म।
और मैं जस्ट बात ही कर रही थी, मैंने टीवी में देखा मेरा नाम फ्लैश हो रहा है, third rank Ruchi Sharma, oh God.
हम्म।
फिर वो वाली जो सिचुएशन थी, बाप रे, मतलब मैं तो आपे से बाहर थी। फिर उसके बाद मैंने जो मतलब भगवान के सामने गई, मैं मंदिर के सामने जाके बस बैठ गई वहाँ पे और मतलब पूरी मुझे समझ नहीं आ रहा था मैं रिएक्ट कैसे करूँ। उसके बाद से जो फ़ोन बजने स्टार्ट हुए, मतलब मम्मी का, पापा का, मेरा कंटिन्यू फ़ोन बजने स्टार्ट हुए, वो फ़ोन ही बंद नहीं हो रहा था। इतने मतलब कॉल कॉल और वेटिंग पे कॉल कॉल्स बधाइयों के सारे जितने दोस्त दोस्त थे, रिश्तेदार थे, सब कोई बधाई दे रहे थे, सब कोई वो इतना अच्छा लगा पूरा जिस कॉलोनी में मैं रहती हूँ उस कॉलोनी में माहौल इतना अच्छा सेलिब्रेशन वाला माहौल हो गया था, सब मिठाई बांट रहे थे, सब इंजॉय कर रहे थे। मतलब मैंने वो रात नहीं सोई, उसके बाद वाला रात नहीं सोई, उसके बाद तीन दिन तक मैंने सो, मैं सोई नहीं और मैं अपना रिजल्ट भी नहीं देख पाई थी क्योंकि इतनी इतनी अच्छी फीलिंग थी वो, वो उस टाइम पे और इतने सारे लोग घर में आ रहे थे, सब बधाई दे रहे थे और मैं वो सब चीज़ों में इतना उलझ गई थी कि मैं अपना फाइनल रिजल्ट खुद ही नहीं देख पाई। मैं तीन दिन बाद देखी थी अपना रिजल्ट कि अच्छा मैं कौन से सब्जेक्ट में मैंने क्या स्कोर किया और क्या क्या अचीव किया मैंने। तो वो तो मैं अपनी ज़िंदगी में शायद वो दिन कभी नहीं भूल सकती, बहुत खुशनुमा दिन था वो।
मेहनत इतनी खामोशी से करो कि मतलब
आपकी सफलता शोर मचा दे। बिल्कुल।
ये एकदम सही बात होती है ना, आप कुछ ऐसा करके दिखाते हैं तो मतलब पूरी दुनिया इन्वॉल्व हो जाती है उस चीज़ में।
बहुत, और सबको सबकी खुशी को देख के फिर आपको लगता है अगर आप उस उनकी हंसी में, उनकी आप हंसी के रीज़न आप हो और वो जान के जो और खुशी होती है वो अलग लेवल में जाती है फिर।
बहुत अच्छा लगता है। मैं अभी भी वो ग्लिटर आपकी आँखों में देख पा रहा हूँ उस चीज़ को सोचते हुए जो आपके साथ हुआ होगा उस समय पे।
जी। <laughs>
और कई लोग मतलब उस एहसास के लिए ही इतनी ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं ना, and I think it's all worth it.
बिल्कुल वर्थ है।
वर्थ है जिस समय वो आएगा और ऐसा होगा।
बिल्कुल। बिल्कुल, वो जो दिन आपकी ज़िंदगी में जब भी आएगा वो दिन आपकी ज़िंदगी का सबसे खुशनुमा दिन होगा, आप उसको पूरी लाइफ नहीं भूल पाओगे। ये
बहुत सारी चीज़ें अभी आप लोगों को बताने वाले हैं हम लोग कि लाइफ में क्या-क्या होता है, कैसे प्रॉब्लम्स को डील करना है, हर एक चीज़, तो वीडियो एंड तक देखिएगा। हेलो एवरीवन, क्या आप लोगों के साथ भी ऐसा होता है कि आप अपने टाइम को मैनेज नहीं कर पा रहे? बहुत सारा काम रहता है और आप उसको कंप्लीट नहीं कर पाते। जब आप पढ़ाई करते हैं और जितना डिसाइड करते हैं उतना कंप्लीट नहीं कर पाते, तो आप लोगों के लिए गुड न्यूज है। मैं आप लोगों के लिए एक टाइम मैनेजमेंट का कोर्स लेके आ रहा हूं जिसमें आप इन सारी चीजों को मैनेज कर पाएंगे। मैंने बहुत सारे ऑफिसर्स, टॉपर्स का इंटरव्यू लिया हुआ है और वो सारे के सारे मास्टर हैं टाइम मैनेजमेंट में। मैंने उनसे बातें की, उनकी स्ट्रैटेजीज को जाना और उसी के बेस पे मैं आप लोगों के लिए एक प्रैक्टिकल कोर्स लेके आने वाला हूं जो कि आपको हेल्प करेगा अपने टाइम को मैनेज करने में, जानने में कि आप अपना टाइम कहां वेस्ट करते हैं और कैसे अपने लिमिटेड टाइम को बहुत बेहतरीन तरीके से आप यूटिलाइज कर सके। तो जल्दी से एनरोल करें हमारे इस कोर्स में, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और जल्दी से एनरोल करने के बाद हम लोग मिलते हैं इस कोर्स में, ताकि आपकी सारी प्रॉब्लम जो कि टाइम से ही रिलेटेड है वो सारे मैं आपके साथ सॉल्व कर सकूं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है ना मैम कि आपने एक ना बात कही कि जैसे रिजल्ट आया तो आप भगवान के सामने चले गए, स्पिरिचुअलिटी का क्या रिलेशन है? ये मैं आपसे इसलिए डील करना चाहता हूँ इस क्वेश्चन के साथ कि मुझे लगता है बहुत ज़्यादा कनेक्टेड है भगवान से, स्पिरिचुअल पावर के साथ।
हम्म।
तो क्या कनेक्शन रहता है?
हम्म।
क्या आप आ, अपने पढ़ाई में भी वो चीज़ रिफ्लेक्ट किया करते थे कि कुछ है तो आप भगवान से मांग लिए?
हाँ।
और इसके बारे में थोड़ा सा बताइए।
एक्चुअली में हम जो मनुष्य है, हम बोलते भी हैं हम सामाजिक प्राणी हैं, और हम कहीं ना कहीं हमारी लाइफ हमेशा एक जैसा नहीं होता, साइन कर्व जैसे चलता है, ऐसे ऐसे चलता है हमारी लाइफ।
हम्म हम्म हम्म
एक समय होता है जब हम बहुत खुश होते हैं, बहुत हैप्पी होते हैं, वो हमारा चरम होता है वो। और एक समय होता है जब हम शायद सबसे ज़्यादा दुखी होते हैं, या फिर हमको समझ नहीं आता हमको क्या करना है, कौन से रास्ते में जाना है, हमको नहीं समझ आता वो चीज़।
हम्म हम्म
तो हमारी लाइफ पूरी ऐसे नहीं चलती, वो साइन के जैसे चलती, साइन कर्व के जैसे में।
हम्म हम्म हम्म
तो आपकी लाइफ में अगर कोई ऐसा क्षण आता है जिसमें आप सबसे ज़्यादा खुश हो, आप उसको भी भगवान पे के पास समर्पित कर दीजिए। आपको कभी लगता है कि आप सबसे ज़्यादा दुखी हो, कुछ नहीं समझ आ रहा है, क्या चल रहा है मुझे मेरी लाइफ में, वो नहीं समझ, उसको भी आप भगवान को अर्पित कर दीजिए। उन्होंने जो योजना बनाई हुई है, आप उस योजना को नहीं समझ सकते, आप बस क्रियान्वित कर सकते हो। हमारे साथ उल्टा होता है, हम लोग क्या करते हैं कि हम योजना बनाते हैं और काम करने की जिम्मेदारी हम भगवान पे छोड़ देते हैं। भगवान जी मैंने ये कर लिया है, अब आप जानो। ऐसा नहीं होता, योजना उस उन्होंने बनाई है।
वो जो बोलते हैं करता बन, जब जब आप बनोगे ना तब तकलीफ होगी।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो आप वो अपने बच्चों से बहुत प्यार करते हैं, वो आपके लिए कभी गलत नहीं कर सकते, ना कभी गलत तो होने देंगे। आप उन पे बिलीव करिए। कई बार होता है ना कि हमको लगता है कि मेरी लाइफ में ये क्या हो रहा है, मतलब मैं, मतलब ये इतना गंदा क्यों हो रहा है मेरे साथ में, ये सब चीज़ें क्यों हो रही है, आपको नहीं समझ में आता। वो शायद होना, घटित होना आपकी ज़िंदगी में शायद वो एक नई बहार के लिए है। वो जो रात है, हो सकता है वो एक नई सुबह के लिए है, हो सकता है वो सुबह और चमकदार होगी जो शायद आपने लाइफ में कभी देखी नहीं होगी अभी। वो चमकदार सुबह आने के लिए आपको अंधेरे से गुजरना पड़ेगा ना। हम अंधेरे में डर जाते हैं। जैसे मैं कई बार बोलती भी हूँ कि कई बच्चे होते हैं तो वो मुझे बोलते हैं मैडम मुझे बहुत एनजाइटी हो जाता है, मैं बहुत डिप्रेस हो जाता हूँ, मैं बहुत बहुत लो फील करता हूँ।
हम्म। हम्म
मतलब मुझे मतलब मैंने आपसे ही सुन रही हूँ भाई मुझे ये सब वर्ड, मतलब हमारे, हम जिस आ, आ, मतलब भारतवर्ष में हम रहते हैं, हमारे यहाँ पे सारी संस्कृति में, अब केवल मैं सनातन धर्म की बात नहीं करूँगी, सभी में, मुस्लिम में भी जाइए आप, जैन में भी जाइए, बौद्ध में भी जाइए, क्रिश्चियनिटी में भी जाइए, सिख में भी जाइए, सभी में, सभी में आपका ये चीज़ बोला गया है कि आप ना सुख से ज़्यादा सुखी हो, ना दुख से ज़्यादा दुखी हो।
हम्म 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 हम्म
अगर आपकी कोई प्रसन्नता कर दिया तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि प्रसन्न हो गए मतलब आप सातवें आसमान पे चढ़ गए, और ना ही कोई आपकी बुराई कर दिया तो आप गर्त में चले गए।
हम्म
आपको स्थिर प्रज्ञा होना चाहिए। आपको आपके दिमाग की चाबी, आपकी अपनी लाइफ की चाबी आप दूसरे के हाथ में नहीं दे सकते।
हमारे गीता में भी इस चीज़ का वर्णन है, कभी नहीं बोला है उन्होंने। आप स्वयं अपने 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 आप के निर्माता, अपने व्यक्तित्व के निर्माता आप स्वयं हो। आप अपनी लाइफ की चाबी अगर किसी को दे दिए तो वो फिर आपको डील कर रहा है। हाँ, अपनी लाइफ की चाबी आप ईश्वर को दो, ईश्वर को दो, आप अल्लाह को दो, आप यीशु को दो, आप जिस भी धर्म को मानते हो, किसी भी धर्म को नहीं मानते तो एक अपार शक्ति को मानते हो, आप प्रकृति को मानते हो, आप जिसको भी मानते हो, आप अपने गुरु को मानते हो, जिसको भी लाइफ में आप उसके पास अपनी समस्याओं को रख दीजिए, आप अपने सुख को भी रख दीजिए, दुख को भी रख दीजिए, वो कभी आपके साथ कभी बुरा नहीं होने देगा। तो कभी भी आपको कभी लाइफ में आप कभी फंस गए, आपको लगा कि मैं डिप्रेस हो गया, मेरे को प्रॉब्लम हो गई, या फिर मुझे मतलब मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा है, शांति से जाके मंदिर में बैठिए। रिक्वेस्ट है मेरा, आप खुद पाएंगे आपके अंदर इतनी शक्ति आपको खुद महसूस होगी। अध्यात्म हमारा बहुत एनरिच है। आप जब उन चीज़ों को महसूस करोगे ना, आत्मा से आप इतना प्रबल हो जाओगे, आपको फिर वो लगेगा कि हाँ ठीक है, अब मैं इस चीज़ से लड़ सकता हूँ। और सेम चीज़ जब आप खुश हुए तो आप भगवान को मत भूलिए, तब भी आप जाके अपनी खुशी को सबसे पहले आप उनको समर्पित करिए, फिर देखिए आपकी खुशी फिर कैसे बढ़ती है। दिन दोगुनी रात चौगुनी जो हम बोलते हैं ना, वास्तविकता है वो।
और लास्ट में जब आप एक वो डॉट को कनेक्ट करते हैं ना जो आपके साथ हुआ था, वो शायद किसी से लड़ाई भी हुई थी, वो शायद आप जो स्ट्रीम ले लिए थे, वो शायद जो आपका एक्सीडेंट हुआ था, वो सब कुछ।
बिल्कुल। हाँ हाँ। बिल्कुल, वो सारी चीज़ें क्रोनोलॉजी कहीं ना कहीं से कनेक्ट होंगी। अब वो लास्ट में आप देखिए, लास्ट में सब जगह से कनेक्ट होके ना आपको आपको स्वयं महसूस होगा वो चीज़। मैंने तो अपने बारे में इतना अच्छा कभी सोचा ही नहीं था जितना उस अपार शक्ति ने, उस परम परम परमेश्वर ने हमारे लिए सोचा था। मैंने तो सोचा ही नहीं था वो चीज़। तो इसलिए आप उस पर यकीन करिए, बिलीव करिए।
ये बात है।
मंदिर भी आप जा रहे हो तो आप ऐसा नहीं आप जा रहे हो तो पूजा कर लिए पाँच मिनट में आप आ गए। मैं कई, कई बार मजाक में बोलती भी हूँ उस चीज़ को, पता चला भगवान ऐसे हाथ आगे किया आशीर्वाद देने के लिए, आप मंदिर से ही निकल गए।
हम्म हम्म,
<laughs> तो ऐसा नहीं होना चाहिए। आप वहाँ पे जाइए, थोड़ा सा बैठिए, पाँच मिनट दस मिनट, वो शक्ति का केंद्र है। केवल मंदिर की बात नहीं है ना, मैं सारे धर्म के जो पवित्र स्थल है मैं उनकी बात कर रही हूँ। अब अब चूंकि मैं जिस धर्म से हूँ मैं उसकी बात करूँगी, तो आप वहाँ पे बैठिए, आप महसूस करेंगे वो पूरी शक्ति का केंद्र है। आपको इतनी इतनी ऊर्जा मिलेगी, इतनी शक्ति मिलेगी कि आप अपना हर काम कर सकते हो। फिर कोई काम नहीं है जो आप नहीं कर पाओगे। तो खुश रहो, दुखी रहो, अच्छा लगे बुरा लगे, जो भी लगे, आप आप अध्यात्म से जुड़िए।
बहुत सही। मैम अभी के सिचुएशन में क्या करना चाहिए? एकदम रियल लाइफ एग्जांपल बता रहा हूँ। लोगों के अंदर थोड़ा सा डिप्रेशन वाला पार्ट आ गया है क्योंकि रिजल्ट आ नहीं रहे हैं, नए वैकेंसीज में भी थोड़ी सी प्रॉब्लम आ रही है, कोर्ट के डेट शिफ्ट हो रहे हैं। तो ना कई लोग जो है ना मैम, वो ना सिर्फ एक साल के इंतज़ार में, वो अपने घर से एक ही बस बहाना लेके आए कि मम्मी एक साल दे देना, कि पापा एक साल दे देना, मेरे को बस ये वाला अटेम्प्ट दे लेने दो।
और ये पता नहीं है कि अटेम्प्ट कब होगा या ये रिजल्ट कब आएगा। इस सिचुएशन में लोगों को क्या करना चाहिए?
इसमें ना आ, कई बार बोलते हैं कि इतिहास क्यों पढ़ा जाता है ना? तो मैं बोलती भी हूँ इस चीज़ को कि इतिहास इसलिए पढ़ा जाता है कि ये जानने के लिए कि आपके साथ जो घटना हो रही है वो आप पहले व्यक्ति नहीं हो।
बहुत सही।
इसके पहले भी ये घटना हो चुकी है। आप हमारे पीएससी में ही आप देखो 2005 पीएससी 8 पीएससी 11 पीएससी उस समय इतनी रेगुलर पीएससी नहीं हुआ करती थी। वो तो हम भगवान की दया से हम बहुत लकी थे कि हमारे टाइम पे कंटिन्यू पीएससी आ रहा था।
हम्म।
इवन पीएससी कंटिन्यू आ रहा था और रिजल्ट भी कंटिन्यू आ रहा था।
हम्म।
लेकिन हमारे जो सीनियर्स थे उनके साथ ऐसा नहीं था। वो कोर्ट केस और जैसे आज की सिचुएशन है ना ऐसा ही था।
हम्म हम्म हम्म
वो एग्ज़ाम दिलाए आठ में रिजल्ट आया है ग्यारह में पोस्टिंग हुई है तेरह में मतलब इस टाइप की सिचुएशंस थी। तो आज भी जो हो रहा है वो भी कहीं ना कहीं वैसे ही है।
हम्म।
आप क्या आपके हाथ में है वो चीज़ को करना कंट्रोल करना? नहीं है। आपके हाथ में क्या है? आपका कर्म है। आप अपना कर्म कर सकते हो है ना? तो आप अपना कर्म करिए। आप अपनी पढ़ाई में ध्यान दीजिए आप अपना तैयारी में ध्यान दीजिए। आपको अपनी पढ़ाई स्ट्रांग ऐसा रखिए कि अगर मान लीजिए कल को वैकेंसी आ गई अगर क्या आप इतने स्ट्रांग हो कि आप कल वैकेंसी आ जाती है तो आप इस एग्ज़ाम को क्रैक करने वाली स्थिति में हो? मतलब अपने अंदर इतना कॉन्फिडेंस आपको होना चाहिए। अगर आप नहीं हो तो आप अपनी पढ़ाई में ध्यान दीजिए और पढ़ाई करिए। और बाकी जितने फैसले हैं वो फैसले वो अपने एक सिचुएशन है मैं मानती हूँ सिचुएशन है लेकिन वो सिचुएशन आपके केवल आपके लिए नहीं है ना वो पूरी सराउंडिंग के लिए बहुत सारे लोग उससे प्रभावित हो रहे हैं और निश्चित रूप से उसका एक समय के बाद फैसला भी हो रहा है होगा है ना। लेकिन आप अपनी सारी चीज़ों को छोड़ के आप सिर्फ डिप्रेस हो जाएंगे, आपको लगेगा कि नहीं अब ये साल तो मेरा ख़त्म हो गया, मैं सब कुछ छोड़ देता हूँ, और सब कुछ छोड़ के आप मैदान ही छोड़ के अगर चले जाएंगे तो फिर मैदान कैसे जीतेंगे, है ना।
बहुत सही। और बात ये भी है ना कि इन्हीं में से कोई होगा बीच में जिस दिन नोटिफिकेशन आएगा वो रिजल्ट निकालेगा और वो हो जाएगा।
बिल्कुल, वो अपने तलवार को भी धार कर रहा है।
और उस समय जो रिग्रेट होता है ना वो ना आप अपने जनरेशन्स तक पास करते हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल।
वो ये थॉट ना बहुत कम लोगों के अंदर आता है कि आज का जो आपका बैड एक्सपीरियंस है, आज या जहाँ पर आप रुक गए ना, वो चीज़ आप अपने जनरेशन्स तक पास करते हैं।
हम्म। हम्म हम्म।
आप हमेशा ये बोलते हैं कि इस एग्ज़ाम को मत दिलाना या ये मत करना।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म।
और ये बहुत बड़ी बात होती है क्योंकि आप फेल हो गए,
बहुत बड़ी बात होती है। हाँ। या आपका सम कुछ बैड एक्सपीरियंस था और वो बैड एक्सपीरियंस पूरा आपकी हो सकता है कि आपसे जो मार्गदर्शन ले रहा है आप उनको भी वही चीज़ बता रहे हैं, जबकि वो कैपेबल है वो काम करने के लिए।
आप हमेशा हम्म हम्म हम्म
मे भी हो सकता है वो एग्जाम को क्रैक कर दे, फर्स्ट अटेम्प्ट में ही क्रैक कर दे।
हम्म।
आजकल बहुत सारे बच्चे हैं जो फर्स्ट अटेम्प्ट में ही एग्जाम क्लियर करके पोस्ट ले रहे हैं।
तो आपको अगर वैसे अगर आपको अपना गुरु भी ध्यान से चुनना चाहिए, है ना?
देख के हाँ हाँ हाँ।
आपको ऐसा नहीं है कि गुरु किसी को भी आप बना लिए ना? हमारे सनातन धर्म में हम वो बोलते भी हैं, दो मार्ग है, ज्ञान मार्ग है, भक्ति मार्ग है है ना?
हम्म।
ज्ञान मार्ग क्या होता है? प्रश्न पूछता है, क्यों, क्या, कैसे, कब, है ना?
हम्म। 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 हम्म।
भक्ति मार्ग वैसा नहीं होता।
हम्म।
भक्ति मार्ग जानता है कि तुम हो, ठीक है, और मैं तुम्हारे शागिर्द हूँ और मैं तुम जो चाहो मैं करूँगा, ये भक्ति है। लेकिन भक्ति मार्ग आप तब अपनाओ जब आपको पता हो कि आपका गुरु जो जिससे आप ज्ञान प्राप्त कर रहे हो वो आपको सही सलाह दे रहा है, आपको आपको मतलब उन्नति की ओर लेके जा रहा है।
हम्म।
आप गर्त में जा रहे हो तो फिर उस ज्ञान का फिर कोई अर्थ नहीं रहा ना। तो आप गुरु भी जब आप चुन कर रहे हो, जिसको भी आप ले रहे हो, है ना, तो आप देखो कि वास्तव में आप उन्नति कर पा रहे हो कि नहीं कर पा रहे हो। और अगर आपको, आप बिलीव करो, अगर आपको वास्तव में अगर ऐसा गुरु मिल गया जो आपके पोटेंशियल जानता है, जो जानता है कि आप क्या काम कर सकते हो, जो जानता है आपके आपके पॉजिटिव क्या है, आपके निगेटिव्स क्या है, आप क्या चीज़ प्रॉब्लम फेस करते हो, एक तो ऐसा गुरु मिलना बहुत मुश्किल है। और अगर ऐसा गुरु मिल गया तो फिर भक्ति मार्ग में आओ, फिर अंधविश्वास करो, फिर आपको ऐसा नहीं, फिर उस उनके साथ फिर आप इफ़ बट मत करिए, क्यों, क्या, कैसे, उनके साथ मत करिए, क्योंकि वो आपको समझ चुके हैं, वो जानते हैं और वो आपके साथ गलत नहीं होने देंगे। तो वो जैसे आपको गाइड कर रहे हैं, जो बोल रहे हैं, जैसा करने को बोल रहे हैं, आप फिर वैसा वैसा करते जाइए, आप निश्चित रूप से सफल होंगे।
मैं इसी में ना एक कहानी सुना चाहूँगा। एक जगह मैंने सुना था, बहुत गजब की कहानी। एक लड़का रहता है, वो बहुत साल से कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन की तैयारी करता रहता है। एक साल नहीं होता है, दो साल नहीं होता है। वो बाहर निकलता है बालकनी में और ना चिल्लाता है कि ना भगवान मेरे साथ ही ये सब क्यों कर रहे हो, मैं इतना तैयारी कर रहा हूँ, कहीं नहीं जा रहा हूँ, मेरी ज़िंदगी तो बर्बाद हो गई ना, क्यों नहीं निकल रहा है मेरा करके। भगवान प्रकट होते हैं, कहानियों में प्रकट होते हैं।
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
वो ना एक बात बोलते हैं कि तुझे तेरी वैल्यू नहीं पता है, तुझे तेरी वैल्यू नहीं पता है कि तू ना क्या बनने वाला है या क्या है। देखो इस चीज़ का एग्जाम्पल ना ऐसे मैं बताऊंगा कि ना उनको ना एक लाल कलर का पत्थर दे देते हैं और बोलते हैं कि जहाँ इसको ना सेल करने की कोशिश करना और पता करना कि इसका रेट क्या है, ठीक है।
हम्म। हम्म।
अलग अलग लोगों के पास जा जाके पता करना, पर देना नहीं।
हम्म हम्म।
जाता है, सबसे पहले एक आलू वाले के पास जाता है, वो बोलता है कि ये पत्थर लोगे भैया करके, बोलते हैं हाँ ले लेंगे, क्या दोगे इसके बदले?
हम्म।
तो बोला कि ये दो बोरी आलू ले लेना करके। तो वो बोलते हैं ठीक है ठीक है नहीं चाहिए, चल जाता है।
हम्म। हम्म हम्म।
फिर उसके बाद वो आगे बढ़ता है, एक और दुकान में जाता है और वहाँ पर वो बोलता है कि भैया इस चीज़ का क्या वैल्यू लगाओगे आप, ऐसा करके सोने चांदी की दुकान रहती है।
हम्म।
तो वो बोलता है कि इतना इतना चांदी ले लेना करके। तो वो बोलता है नहीं नहीं भैया दे दीजिए वापस। तो बोलता है नहीं कितना चाहिए बता ना, मैं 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 दे रहा हूँ और क्या चाहिए। बोलता है नहीं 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 भैया बस पूछना था करके, ठीक है।
हम्म,
फिर वो तीसरा जाता है कि एक सोनार के पास जाता है, वो बोलता है कि मैं देखो इतना किलो सोना दे दूंगा इसके बदले। वो बोलता है नहीं नहीं भैया नहीं चाहिए। अरे तो बता तो और कितना डबल दे दूंगा उसके। तो बोलता है नहीं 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 चाहिए। तो उसको गाली देता है कि तुम मेरा टाइम वेस्ट काहे किया करके। फाइनली ना वो एक जौहरी के पास जाता है, वो बोलता है कि इसकी वैल्यू क्या है।
हम्म।
तो वो उसको बोलते हैं कि ये अनमोल है, इसकी कोई वैल्यू नहीं है, ये इतना बेशकीमती है।
हम्म। हम्म।
तो वो फाइनली उसको लेके वापस आता है और वो भगवान को फिर से बोलता है ना कि ये तो अनमोल है। तो वो बोलता है ये तू है, तू अनमोल है,
हम्म।
तेरी वैल्यू सही आदमी ही लगा पाएगा।
हम्म।
तुम आलू वाले के पास जाओगे ना तो तुमको यही बोलेगा।
हम्म।
और ये सब कुछ हमारे साथ होता है मैम।
हम्म।
मैं बता रहा हूँ, जिस दिन मेरे फादर की डेथ हुई थी एनटीपीसी में, मेरे को लोग ने ये कहा था कि यार तू ना मैकेनिक का काम कर ले, बीइंग एन इंजीनियर आप सोचिए, है ना?
हम्म, हम्म,
कई लोगों का क्या नसीहत है कि होटल खोल ले, आप नारियल बेच लो, ये सारी चीजें।
हम्म।
और ये सबके साथ होता है, सब आपको वो एडवाइस देते हैं जो वो उनके लेवल का होता है।
लेवल पे।
कभी भी किसी को ये देख लीजिएगा कि वो आपको हायर लेवल का दे देंगे, बहुत रेयर लोग मिलते हैं।
हम्म,
ये कितनी बड़ी बात है कि ना आपको सही आदमी ही ये बता पाएगा कि आपके अंदर क्या क्या पोटेंशियल है,
क्या क्वालिटी है, क्या पोटेंशियल है। मैंने बोला ना, गुरु भी आप वैसे ही चूज करिए, है ना, बिल्कुल, आपका सही गुरु रहेगा आपका तो वो आपको अपने से ऊपर लेके जाके रखेंगे।
क्योंकि वो आपकी लाइफ बदल देगा।
और आप अगर उन पे अगर आप बिलीव कर लिए तो आप बिल्कुल आप सक्सेस ही होंगे लाइफ में, कभी अनसक्सेसफुल नहीं होंगे। आपने बोला ना, आपने जो कहानी सुनाई, तो मानव जन्म हमको मिला मतलब हम लकी ही हैं, हम इससे ज़्यादा और क्या लकी होंगे, हमको मानव जन्म मिला है।
हम्म।
बोलते भी है ना कि किसी जन्म में कुछ तो पुण्य किए होंगे कि इस जन्म में मानव जन्म मिला है। तो मानव जन्म जन्म आप व्यर्थ क्यों जाने दे रहे हैं?
हम्म।
आप कुछ कुछ ऐसा करिए जो आप आपका जीवन जो सफल कर सके।
और एक और पॉइंट ये भी है ना मैम कि ना अनजाने में ना हम लोग अपने साथ ना बहुत नेगेटिव खेल खेलते रहते हैं।
बिल्कुल।
ये जो ना हम लोग मीम शेयर करते हैं ना कि हमारा क्या होगा, हम तो हैं ही बेकार, ऐसे वाले जो नेगेटिव जो मजाकिया वो नहीं करते रहते, इससे अच्छा तो भगवान हमको जन्म ही नहीं देता, ऐसी सारी चीजें ये ना नेगेटिवली इफेक्ट करती है।
हम्म हम्म हम्म।
मैं शायद ये सब कन्वर्सेशन पहली बार आपके साथ कर रहा हूँ, किसी के साथ भी, मतलब मैं इतना नहीं करता हूँ, पर ये सब फैक्ट है, ये मैं सबको कहना चाहता हूँ। आप लोगों को लगता है मजाक में कि ना आप अपनी मजाक उड़ा रहे हैं तो बहुत अच्छा है, पर ये ना लॉन्ग टर्म में ना आपको डिप्रेस करने लगता है।
नहीं, और कई बार आपको चूज करना पड़ेगा कि आप अपना समय किसको दे रहे हो।
हम्म।
मतलब आपको मे बी शायद आपको ये लगता है कि ठीक है ना, हम किसी के बारे में बात कर रहे हैं या फिर किसी के बारे में कुछ निगेटिव बात कर रहे हैं मान लो, है ना, तो हम ठीक है हमने उसके बारे में बात, लेकिन वो आपको इफेक्ट कर रहा है।
हम्म हम्म। बहुत सही।
हो सकता है आप वो एक घंटा, मान लीजिए एक घंटा अगर बात कर रहे हो, हो सकता है आप एक घंटा आप लाइब्रेरी में देते, हो सकता है एक घंटा आप जिम में देते, हो सकता है एक घंटा आप आ, मंदिर में बैठते, हो सकता है एक घंटा आप किसी भी ऐसी चीज़ को देते जो आपकी खुद की पर्सनैलिटी को एनरिच कर सकता है, लेकिन आपने नहीं दिया वो एक घंटा।
हम्म।
आप एक घंटा क्या किए, वेस्ट किए। क्या वेस्ट किए? वो सब बकवास चीज़ों पे जिसका कोई वर्थ नहीं है। मतलब शायद उस चीज़ को अगर आप छः महीने बाद खुद ही बोलोगे तो आप खुद ही बोलोगे कि ये मैंने क्या किया था, मैंने क्या, मैंने क्यों अपना एक घंटा वेस्ट किया।
क्या बात है कि छी यार ये क्या और ये सब हम करते हैं। और ये हम करते हैं।
और ये जो आपने बताया ना, ये जो आता है अंदर, आप हमारे खुद के अंदर आता है, आ, आ, मतलब खुद के अंदर जो इंसल्ट फील होता है या जो भी हमने को खुद के अंदर आता है कि मैं इतना डिप्रेस क्यों या फिर मैं इतना लो क्यों फील कर रहा हूँ, ये इस वजह से आता है।
हम्म।
ये सब निगेटिव एनर्जी की वजह से आता है। आप ऐसे लोगों से भी दूर रहिए। आप अपनी लाइफ में रूल रखिए, आपकी लाइफ का एक एक सेकेंड आप वेस्ट नहीं करेंगे।
हम्म। हम्म हम्म।
आप रूल रखिए इस चीज़ को। आप अगर एक सेकंड भी अगर आप, आप अपनी लाइफ का किसी को दे रहे हो तो ऐसे व्यक्ति को दीजिए, ऐसे काम को दीजिए, ऐसी चीज़ों, अरे कुछ मत दीजिए, आप खाली बैठिए, क्या समस्या है? खाली बैठ के थोड़ा अपने ऊपर ध्यान केंद्रित करिए। आप, आप क्या करना चाहते हो, खुद के ऊपर ध्यान केंद्रित करिए। हाँ, लेकिन वेस्ट मत करिए, बकवास सी चीज़ों पे अपना समय बिल्कुल मत गंवाइए, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा आपको रिफ्लेक्ट करता है।
और आपको लगता है कि वो एक घंटा है पर वो आपका ना पूरा पूरा लाइफ लेके जाता है इसीलिए कहते हैं कि वो संगत बहुत ज्यादा जरूरी रहता है।
वो एक घंटा नहीं होता, वो पूरा लाइफ लेके जाता है। हम्म। बहुत ज़रूरी होती है। आप अपने संगत पे बहुत ध्यान दीजिए। अगर आप कोई भी काम करना चाह रहे हैं, मतलब अ, मैं सिविल सर्विसेज की बात नहीं कर रही हूँ, मैं लाइफ में भी बात कर रही हूँ। अगर आप लाइफ में कोई भी काम करना चाह रहे हैं तो आप ऐसे लोगों के संगत में रहिए जो वो काम कर रहे हैं।
हम्म।
जैसे मान लीजिए आप डॉक्टर बनना चाहते हैं तो आप वो वाले सर्कल में रहिए जो डॉक्टर या तो ऑलरेडी डॉक्टर है या फिर वो एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तब आप उसमें आपका पचास परसेंट तैयारी तो आपका हो गया।
हम्म हम्म
लेकिन आपका संगत है मान लीजिए पान ठेला में खड़े होने वाले लोगों के साथ में, या फिर उस डॉक्टर पेशा को क्रिटिसाइज करने वाले के साथ में, या फिर जो डॉक्टरी को गाली देते हो उसके साथ में, तो आप कभी जीवन में डॉक्टर नहीं बन सकते।
हम्म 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 हम्म, नहीं बन पाएँगे।
आपका तो एनर्जी ही खत्म हो गया ना वो सब चीज़ों करने के लिए। आपके पास में जो एनर्जी थी आपने लॉस कर दिया। जबकि अगर आप वो सही संगत में होते तो आपको वो एनरिच करता, आपको पावरफुल बनाता, आपको प्रेरित करता, आपको रात को नींद नहीं आती, आपको ये लगता अरे यार मेरा वो दोस्त पढ़ रहा होगा यार, मेरे को भी पढ़ना है, यार वो वो अंकल है, वो डॉक्टर है, वो कितना अच्छा काम करते हैं, कितनी अच्छी लाइफ है उनकी, मुझे भी वैसी लाइफ चाहिए।
हम्म।
तो फिर आप पढ़ोगे, आप वो काम करोगे।
लेकिन आप ये सब चीज़ करोगे तो वो तो एक घंटा आपने जो वेस्ट किया वेस्ट किया, फिर आप बाकी बाकी टाइम भी वेस्ट करो। तो ये चीज़ आप बिल्कुल आप अपनी लाइफ में रूल बनाइए। आप जो लोग दोस्त चूज़ कर रहे हो, बहुत सोच समझ के, बहुत ज़्यादा सोच समझ के, यहाँ पे आपको ना दिमाग यूज़ करना चाहिए कि आप ऐसे कोई भी दोस्त चूज़ मत करिए जो आपको आपकी लाइफ में आपको कोई भी पॉजिटिव चीज़ नहीं दे पा रहे हैं, आपकी लाइफ को एनरिच नहीं कर पा रहे हैं, बिल्कुल नहीं। आप अपने टाइम भी ऐसे लोगों के साथ वेस्ट मत करिए, ऐसी कोई भी चीज़ मत करिए जो आपका एक सेकंड भी बर्बाद कर रहा है। मैं तो एक पल की बात कर रही हूँ, लोग तो कई कई घंटे निंदा रस का पान करते हैं। <laughs> तो मैं मैं एक सेकंड की भी बात कर रही हूँ, क्यों उतने देर में आप अपने बारे में सोचिए ना। आप अब कुछ मत करिए, बस अपने, बस शांत होके अपने आप के बारे में सोचिए कि मैं आज क्या कर रहा हूँ, मुझे कैसे आगे बढ़ना है। आप अपनी प्लानिंग्स तैयार करिए, अपने आप को एनरिच करिए, आप ड्रास्टिक चेंज पाएंगे, बिलीव मी।
और ये मैं ना मैक्सिमम टॉपर्स के अंदर देखा हूँ कि वो लोग सेल्फ एनालिसिस बहुत ज़्यादा करते हैं।
बहुत, हाँ।
ये एकदम पॉइंट है।
जैसे एक और चीज़, सॉरी मैं आपकी बात काट रही हूँ, बहुत सारे बच्चे ये चीज़ पूछते हैं कि मैडम हम लोग डिमोटिवेट हो गए, हमको मोटिवेशन चाहिए, हम मतलब अ, कैसे हम उसकी, तो आप अगर स्वयं अपने आप को मोटिवेट नहीं कर पा रहे हो तो कौन व्यक्ति आपको मोटिवेट कर सकता है?
हम्म। हम्म।
कोई नहीं, नोबडी। आप, आप खुद में आप इतने कमजोर हो, मतलब आपके अंदर कमजोरी है ना वो, आप खुद ही कमजोर, इतने ज्यादा कमजोर हो कि कोई भी व्यक्ति आपको डिमोटिवेट करके चला गया, कोई भी व्यक्ति आपको उदास करके चला गया, मतलब इतने ज्यादा आप, आपकी पर्सनैलिटी वीक है। नहीं हो आप इतने ज्यादा वीक, कोई व्यक्ति इतना वीक नहीं है। हाँ ये चीज़ है आप एनालिसिस नहीं कर रहे हो, ये चीज़ है कि आप, आपको पता ही नहीं कि आपके अंदर की शक्तियां कितनी हैं। आप प्लीज़ रिक्वेस्ट है, आप थोड़ा देर अपने आप को दो। पूजा का कॉन्सेप्ट ऐसे ही नहीं है हमारे इसमें। आप किसी भी धर्म को उठा के देखो, हर धर्म आपको बोलता है कि आप उस शक्ति परम परमिता, परम पिता परमेश्वर के साथ आप कनेक्ट हो। हर, हर धर्म बोलता है, वो ऐसे ही नहीं बोलता, वो इसीलिए बोलता है ताकि उस समय आप आत्मावलोकन करो, आप आत्मचिंतन करो, आप स्वयं के बारे में सोचो। बहुत सोच लिया दुनिया के बारे में, अरे यार आप कुछ भी करो दुनिया को तो जो करना है वो करेगी, वो उससे आपको कोई इफेक्ट नहीं। हाँ लेकिन आप अगर नहीं कर रहे हो तो आप इफेक्ट हो गए, ये तो श्योर है। हो सकता है कि आप उस पोजीशन पे जहाँ पे आप हो, आप वो सब चीज़ नहीं की करते तो आप उससे बहुत बेटर पोजीशन पे जा सकते थे। तो ये आपको सेल्फ एनालिसिस करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। आप डिमोटिवेट हो रहे हो और अगर आप सेल्फ मोटिवेट नहीं हो पा रहे हो तो आत्मचिंतन की ज़रूरत है। इसके लिए कोई आपको कोई वीडियो, कोई वीडियो लेक्चर, कोई भी चीज़, कोई भी ऐसा मोटिवेशनल स्पीच आपको मोटिवेट अब करेगा भी तो टेम्परेरी करेगा। हो सकता है आप सात दिन के अंदर भूल जाओ, सात घंटे में भूल जाओ, वो टेम्परेरी है, वो परमानेंट नहीं है। परमानेंट अगर आप चाहते हो तो आप सेल्फ एनालिसिस करो, आत्मचिंतन करो।
अभी मेन प्रॉब्लम इसके रुकावट में ये भी आ गया है ना कि हम लोगों के पास ना इजी सब्सटीट्यूट है अपने मन को भटकाने का, फ़ोन।
हम्म हम्म
मतलब आप अगर ये भी सोचते हो ना कि हम सेल्फ एनालिसिस करेंगे तो उससे बेटर आपको ये लगता है कि मैं फ़ोन चला लेता हूँ करके और ये मेरे माइंड को रिलीव करेगा।
हम्म।
तो इसके बारे में भी थोड़ा सा बताइए कि ना डिस्ट्रैक्शन से कैसे बचें।
हम्म।
आपको ये लगता है कि ये हेल्प कर रहा है, पर वो एक स्क्रोल जो शुरू होता है, एक्चुअली इसमें हमारी भी गलती नहीं है, साइकोलॉजी सारा स्टडी कर लिए ये ऐप्स, इनके पास बहुत बड़े बड़े साइंटिस्ट हैं जो लोग साइकोलॉजी स्टडी किए हुए हैं कि कौन से कलर्स का यूज़ करना है, क्या फ्रीक्वेंसी रखनी है, कैसे वीडियोस दिखाने हैं, एआई के यूज़ से ये पता करना है कि आपको पसंद क्या है।
हम्म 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 हम्म
तो वो तो आपको जकड़ लिए हैं, उनके पास तो है, पर कैसे बचना चाहिए ये एक ना बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है कि कैसे आप ना कंटिन्यूस उसको ब्रेक करके आप फिर अपने पथ पे लग सकें।
हम्म हम्म हम्म। आपको याद होगा हम जब छोटे थे तो टीवी को बोला जाता था इडियट बॉक्स, है ना?
हम्म हम्म हम्म
मतलब बहुत सारे घर ऐसे थे जहाँ पे टीवी मतलब पेरेंट्स बहुत फोकस करते थे इस चीज़ को कि बच्चा कितना देर टीवी देखे, क्या देखे।
हम्म हम्म हम्म।
और हम उस टाइम पे ऐसा था कि हम अगर अब पेरेंट्स के कंट्रोल में हैं तो हमारा रिमोट क्या था, पेरेंट्स के हाथ पे था, है ना? हमारा पेरेंट्स कंट्रोल करते थे कि कितने टाइम
मुझे तो ये याद है कि जैसे ही वो आने वाले रहते थे तो टीवी बंद करके अंदर अंदर जाते थे।
टीवी बंद करके अंदर जाते अंदर जाते थे। वो पेरेंट्स के डर से हम जाते थे, है ना?
हाँ।
हमारे खुद के अंदर वो सेल्फ कंट्रोल नहीं था, हमारे अंदर ना सेल्फ कंट्रोल था ना हमारी समझ थी कि हमको क्या चीज़ देखना है, कब देखना है, कितने समय तक देखना है।
नहीं था।
देखिए टीवी मैं कभी नहीं बोलती कि टीवी मत देखिए, आप टीवी देखिए, लेकिन उसमें भी आप वो चीज़ देखिए जो आपको एनरिच कर रही है, आपके नॉलेज को एनरिच कर रही है। मोबाइल में भी आप वो चीज़ देखिए। मोबाइल तो मुझे तो लगता है कि वरदान है हमारी जनरेशन के लिए, जिसको आजकल लोग बोलते हैं ना कि जैसा आपने बोला ना अभी कि वो हमको बहुत ज़्यादा डिस्ट्रैक्ट कर देता है, बहुत सारी प्रॉब्लम्स की जड़ ही मोबाइल है करके, मुझे लगता है वरदान है मोबाइल।
डिस्ट्रैक्ट करते हैं। हम्म।
आज मैं यहाँ पे बैठे बैठे मैं अमेरिका के किसी थीसिस को पढ़ सकती हूँ।
हम्म।
मैं यहाँ पे बैठे बैठे मैं कर्नाटक के किसी आ, कोई वहाँ पे कोई अगर कोई स्कॉलर होगा कोई वहाँ का, तो मैं उस स्कॉलर का वो पर्टिकुलर सब्जेक्ट में मैं ज्ञान ले सकती हूँ।
इशू है कुछ भी है। हम्म।
मैं यहाँ पे बैठे बैठे किसी दूसरे आ, कोई भी सब्जेक्ट पे कोई रिसर्च कर रहा होगा, मैं उसकी जानकारी ले सकती हूँ। डिपेंड किस पे है, यूज़र पे ना, उस पे तो सारा चीज़ है। हाँ ये चीज़ मानती हूँ मैं कि वो इतना अट्रैक्टिव नहीं होगा, है ना, जितना आपका फेसबुक या फिर आपका व्हाट्सएप या फिर आपका इंस्टाग्राम या फिर अदर और जो भी एप्लीकेशंस है वो जितने अट्रैक्टिव है, मैं मानती हूँ उतना अट्रैक्टिव नहीं होगा, लेकिन वो आपको जो फ़ायदा देगा वो ये बाकी कोई प्लेटफॉर्म नहीं दे पाएगा।
हम्म। हम्म
आप फेसबुक में ही है, अगर फेसबुक में भी आप अच्छे लोगों से कनेक्ट रहिए, आप यूट्यूब में आप यूट्यूब में भी अच्छे लोगों से कनेक्ट रहिए।
आप जो देख रहे हो, जो जो भी चीज़ें आप कर रहे हो, मान लीजिए आपको पेंटिंग का शौक है, एक एग्जांपल मैंने बोला, ठीक है, तो आप पेंटिंग्स में ही आप रिसर्च कर लीजिए, यूट्यूब में ही, कितनी अच्छी चीज़ है। हमको पहले कुछ चीज़ सीखना होता था, मान लीजिए मुझे भरतनाट्यम सीखना है, मुझे प्रॉपर जाके मुझे क्लास लेनी होती थी, मैं अपना सारा चीज़ मैं अपना टाइम देती थी उसको, और मैं वहाँ पे जाके फिर वो डांस सीखती थी। आज के आज का क्या टाइम है, मेरे पास में टाइम है, मैं ऑफिस से आने के बाद में रात को बारह बजे जब मैं पूरी तरीके से फ्री हो गया, मुझे मन भी है तो मैं इस मोबाइल से खोलूँगी और मैं सीख ली, है ना। तो वो आपके हाथ में जो चीज़ है ना वो वरदान है, अभिशाप नहीं है वो। उस चीज़ का यूज़ करिए।
It's how you utilize it.
Yes, और वो पूरा डिपेंड करता है आप पे और आपकी साइकोलॉजी पे। और आपकी साइकोलॉजी तब स्ट्रांग होगी जब आप इन सब चीज़ों को समझेंगे।
हम्म
जैसे आ, होता है ना, हम लोग बोलते हैं कि कई बार कि नास्तिक है, मजाक में बोल दिया जाता है नास्तिक है, ठीक है।
हम्म हम्म
आजकल की जनरेशन में थोड़ा फैशन भी हो गया है, हम नास्तिक है वाला। आ, नास्तिक है मीन्स क्या? आपको तो अभी ये भी नहीं पता एक घंटा बाद क्या होने वाला है। आप आप किस शक्ति को चैलेंज कर रहे हैं, है ना। हाँ, आप ये बोल सकते हो कि मैं मूर्ति पूजा के विरोधी हूँ। हाँ, आप ये बोल सकते हो कि मुझे वो आडंबर नहीं पसंद है, है ना। बहुत सारी चीज़ें, ये ये बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट है, हम इन सब चीज़ों को बहुत छोटे से ले लेते हैं, हम एक लाइन में क्रिटिसाइज कर देते हैं किसी भी चीज़, हमने हमने समझा ही नहीं उन चीज़ों को,
ये तो मेन प्रॉब्लम है कि हम लोगों ने ना किसी चीज़ पे रिसर्च नहीं किया है।
नहीं किया है।
जो जैसा बोल दिया ना फिर वहीं पे वो बात आ जाती है कि आप क्या स्क्रॉल कर रहे हो, किसके संगत में हो और क्या है, और वही चीज़ें ना आपके आगे पास होते रहती होते रहती है और आपको पता भी नहीं चलता कि आप सबकॉन्शियसली उसके अंदर आ चुके हैं और आपको ये लगता है कि इसका कोई वैल्यू नहीं है।
हम्म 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 हाँ, वैल्यू, हाँ। तो ये अब ये सब चीज़ें आपकी जो आपकी जो लाइफ है ना, जनरल लाइफ जिसमें आप अभी जी रहे हो, उस पर इफेक्ट करती है।
हम्म
आप फिर छोटी छोटी बातों में चिड़चिड़ाने लग जाते हो, छोटी छोटी बातों में आप उदास होने लग जाते हो, छोटी बातों में आप डिप्रेस होने लग जाते हो, छोटी सी चीज़, छोटी सी कोई परेशानी आई आप घबरा जाते हो, या कोई छोटा सा आपका तारीफ कर दिया आप चने के झाड़ पे चढ़ जाते हो, है ना।
हम्म
ये भी चीज़ होती है कि आपका आपसे कोई काम निकलवाना है, अरे बस बोल दो वाह यार कितना अच्छा घड़ी पहना है, कितना अच्छा सूट पहना है, बस आप चने के झाड़ पे चढ़ गए, ठीक है। आपको मेरे को अगर आपको परेशान करना है, मैंने दो आपकी बुराई कर दी, आप परेशान हो गए। ये सारी चीज़ें ना हमारी जनरल लाइफ में इफेक्ट करती है, daily to daily, day to day basis जो हमारी लाइफ होती है ना उस पर इफेक्ट करती है। इसलिए कभी भी अपनी आ, अपने आप को इतना कमज़ोर मत समझो आप, आप नहीं होते कमज़ोर।
मैम इसी से रिलेटेड है कि हम लोग ये ऑब्जर्व कर रहे हैं कि पीएससी में वुमेन का उतना ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट नहीं है, मतलब जो परसेंटेज है मेल ज़्यादा है फीमेल्स कम है, तो क्या रीज़न लगता है कि क्या चैलेंजेस एज अ वुमेन कोई फेस करता है for preparation of this examination?
आज की जनरेशन पे अब मैं अगर आज की बात करूँ, हाँ ठीक है, पिछला मैं मानती हूँ बहुत सारी चीज़ें थी जो बहुत सारे चैलेंजेस थे गर्ल्स के लिए, पढ़ाई में भी बहुत सारी इशू हुआ करते थे, पेरेंट्स भी बहुत सारा बहुत सारे पेरेंट्स ऐसे रहते थे जो लड़कों को कुछ चीज़ अवेलेबल कराते थे, लड़कियों को नहीं कराते थे।
हम्म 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 हम्म।
ये चीज़ मैं मान सकती हूँ, एक जनरेशन पहले की ये चीज़ मान सकती हूँ, बट आज वैसा नहीं है।
नहीं, अभी जो हम लोगों को रिसेंट आते हैं ना कमेंट वगैरह, जैसे हम लोग कुछ बोलते भी हैं ना, तो उन लोगों को ये रहता है कि हम लोग बिलासपुर नहीं आ सकते, हमको अलाउड नहीं है या नहीं भेजा जाएगा। ये एक प्रोमिनेंट जो रहता है लोगों को।
तो मैंने बोला ना आपके हाथ में एक वरदान है, तो आप वो मोबाइल से क्यों नहीं पढ़ रहे हो?
हम्म। हम्म हम्म
और मुझे नहीं लगता कि किसी भी पेरेंट्स को आप अगर बताओगे कि पापा मैं पीएससी प्री सेलेक्ट हो गई, या मैं एसएससी सेलेक्ट हो गई, या मैं व्यापम सेलेक्ट हो गई, या फिर मैं कॉलेज टॉप कर दी, या इस टाइप की कोई भी चीज़ आप बताओगे, मुझे नहीं लगता कोई भी पेरेंट्स दुखी होगा आज की जनरेशन में ना।
हम्म हम्म हम्म
मैं आज की बात कर रही हूँ, 2023 की बात कर रही हूँ, है ना।
हम्म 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 हम्म
हाँ ये चीज़ है कि हम जैसे लड़कों को ताने मारते हैं ना, क्या करेगा तू ग्रेजुएशन के बाद में, हम लड़कियों को नहीं मारते,
हम्म हम्म हम्म।
ये अंतर है। जिस दिन हम वो लड़कियों को ना हम मारने लग गए ना ताने, क्या करेगी तू ग्रेजुएशन के बाद में, तो शायद कुछ सुधार होगा।
नहीं, इसी के साथ तो नेक्स्ट एक इशू है, शादी।
नहीं वो इशू नहीं होता।
हम्म।
ओ सॉरी, मेरे साथ हो सकता है बहुत सारे लोग इस चीज़ में एग्री ना करें, ये इशू नहीं होता, ये आपकी चॉइस होती है।
हम्म। हम्म।
आपने चूज़ किया वो लाइफ, आपके सामने दो लाइफ थी, करियर और मैरिज, आपने मैरिज को चूज़ किया।
हम्म।
आप किसी को आप आ, वो ठहरा नहीं सकते, आप किसी को, है ना, आप किसी को ऐसा नहीं बोल सकते कि तेरी वजह से मैंने मैरिज किया, गलत बात।
हम्म।
मैं मानती हूँ बीस परसेंट होंगे जो वास्तव में उस सिचुएशन में होंगे, बट एट्टी परसेंट नहीं है।
हम्म।
और एट्टी परसेंट जो है ना वो बीस परसेंट का फिर जो इशू है उसको उठा के अपनी जो मैं मतलब कई बार क्या होता है ना कि हम कुछ काम नहीं कर पा रहे होते तो शिकायत करते हैं, बहाने बनाते हैं, तो उस बहाने को यूज़ किया जाता है। जो वास्तव में रियलिटी में जिनके सामने समस्या है ना, वैसे लोग कम है, वास्तविकता है और वो, है ना।
बहुत सही।
तो जब देखिए, अगर कोई लड़की है जिसको लड़के के जैसे परवरिश मिली है, स्कूल भी मिला है, सारी चीज़ें सुविधाएं भी मिली है, शहर में रहती है, तो उसके लिए ये सब बहाने तो फिर कोई मैटर नहीं करते।
हम्म। हम्म।
मैं मान सकती हूँ कि गांव में रह रही है या फिर कुछ ऐसी ऐसी फैमिली में रह रही है जो रूढ़िवादी फैमिली है, जो शायद आज भी लड़कियों को 2023 में भी ना दे रही हो, मैं मान सकती हूँ, लेकिन उनकी संख्या कम है।
हम्म। हम्म।
और अगर फिर भी अगर वैसी चीज़ है तो आपके हाथ में मोबाइल है, आप जिस मोबाइल से कमेंट कर रही हैं उसी मोबाइल में ही यूट्यूब में बहुत सारे वीडियोस हैं, आप उसको देखिए, पढ़िए, आप आपकी जो भी आप करना चाह रही हो, एसएससी की तैयारी, व्यापम की तैयारी, पीएससी की तैयारी, यूपीएससी की तैयारी, सारी चीज़ें उसमें अवेलेबल है, आप वो करिए। कुछ काम कर लीजिए, ऐसा कुछ काम कर लीजिए जिससे आपको पॉकेट मनी आपको मिल जाए, आपको कुछ पैसे आप अर्न कर लो, तो आप उसका बुक्स ले सकें, आप कुछ अदर आप जो भी आपको स्टडीज़ में आपको यूज़ होते मटेरियल्स आप उसमें यूज़ कर सकें, आप वो ले लीजिए और पढ़ाई करिए।
अच्छा। मुझे ना आपके पूरे स्टेटमेंट्स में ना बस एक चीज़ समझ में आ रही है your life is your responsibility never blame it to anyone else क्योंकि वो होगा एक परसेंट शायद जिसमें ना आपको एकदम मतलब दबा के बोल दिया जाएगा कि मत करो करके, पर वो जो 99 परसेंट है उसमें आपकी लाइफ आपकी ज़िम्मेदारी है और आप इसके ऊपर स्टैंड हंड्रेड परसेंट लेती हैं।
हम्म। Yes, your life is your response. Anyone, no, आपकी जिम्मे। बिल्कुल, आप आप अपने लाइफ के लिए किसी को ब्लेम नहीं कर सकते, किसी को भी नहीं। मतलब अगर आपने मैरिज और अपने करियर में अगर आपने मैरिज चुना है तो आपने चुना है, है ना। अगर आपने लाइफ में डिसीजन लिया है कि अगर आप कुछ करना चाह रहे हो और आप नहीं कर पा रहे हो तो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी आप लीजिए। आप दूसरे को ब्लेम मत कीजिए, आप शिकायतें मत करिए। जिस दिन आप लाइफ में शिकायत करना छोड़ देंगे ना, आप सबसे ज़्यादा खुश होंगे। लिटरली मैं बता रही हूँ, जो डिप्रेशन, एनजाइटी और पता नहीं जो भी क्या क्या जो बोलते हैं ना, <laughs> वो सारी चीज़ों से आप मुक्त हो जाएँगे।
क्योंकि जब आप शिकायत करते हैं ना तो आप अपना पावर दूसरे को दे देते हैं कि इसके वजह से हुआ, और जिस दिन आप शिकायत नहीं करते सोल रीज़न आप हैं।
हम्म। जिम्मेदारी लीजिए आप, ये मेरी जिम्मेदारी है, मुझे करना है ये काम।
मेरे को याद है मैं दिल्ली में था, मेरी एक दोस्त है काजल करके, वो तैयारी कर रही थी यूपीएससी की, उनको ना मना कर दिया गया था, मतलब उनको बोला जा रहा था कि शादी करो शादी करो करके। वो लड़की अपना बाल उड़ा दी।
हम्म।
क्या स्टेप है वो, सोचिए ना, लंबे बाल थे उसके घने, वो लड़की अपना बाल उड़ा दी।
हम्म। हम्म।
कौन आएगा अब मेरे को देखने के लिए?
हम्म। हम्म। हम्म।
मतलब वो एक डिसीजन का मोमेंट ना।
नहीं, वास्तव में ये बहुत सारे ना एग्जाम्पल्स हैं।
हम्म।
ऐसा नहीं है कि आज भी लड़कियों को इतनी फ्रीडम है, नहीं है ऐसा।
हम्म।
आज भी लड़कियों को अगर आप अ, कुछ डिसीजन ले रहे हो तो आज भी रोका जाता है। लेकिन मैं फिर से बोल रही हूँ कि ऐसे लोगों की संख्या कम है।
हम्म हम्म।
बहुत सारी लड़कियों जिनके पास में स्कोप है, आज भी है, वो कर सकती हैं। हाँ ठीक है, जो नहीं कर सकती हैं, नहीं कर पा रही हैं, उनका अलग सिचुएशन है, तो वो अपने मोबाइल से पढ़ें। मोबाइल तो आजकल सबके हाथ में है,
और वो भी नहीं है, हम वही जो आपने कहा ना, हिस्ट्री को अगर आप सर्च करेंगे तो सब मिल जाएगा। उससे भी बेकार सिचुएशन के लोग आपको टॉप पोजीशंस पे मिलेंगे, और फिर आप उनको देख के बोलेंगे ये कर ली यार, मैं उस समय क्यों हिम्मत नहीं की।
टॉप पोजीशंस में मिलेंगे। हम्म। और जीवन आसान रहा तो क्या इतिहास बना, इतिहास बनाना है ना।
हम्म
हाँ तो फिर तो हर चीज़ आपको चांदी के चम्मच में थोड़ी ना मिलेगी, समझना पड़ेगा उस चीज़ को। हम्म, कुछ कठिनाई आ रही है ना तो आपको उसी लिए आ रही है, ताकि आप इतिहास बना सको, आप जीवन में आगे बढ़ सको, नए अचीवमेंट्स ले सको, आप शायद वो चीज़ अचीव कर सको, आप अपने खानदान की वो पहली लड़की बनो जिसने उस खानदान में पूरा उस पोजीशन पे कभी कोई नहीं गया हो।
हो सकता है आप उस खानदान की पहली लड़की रहो।
और अभी ना एक स्टेटमेंट आया था मनमोहन जी का, उन्होंने बहुत पहले कहा था कि ना जो जस्टिस आपके साथ हिस्ट्री करता है ना वो मीडिया नहीं करती है।
यस।
आपको इंस्टेंट में ना सबको ही गुनहगार बना देते हैं मीडिया की, इसने ये कर दिया, ये कर दिया, ये देखो ये पढ़ नहीं रही है।
हम्म।
मीडिया नहीं, मीडिया क्यों? क्योंकि वो एक सोसाइटी है, ग्रुप ऑफ सोसाइटी लोग हैं, वो लोग आपको तुरंत कन्विक्ट कर देते हैं कि ये देखिए ये ऐसे निकल गई घर से पढ़ने के लिए, इतनी बड़ी हो गई, पापा का बात नहीं मानी, है ना।
हम्म। हम्म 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 हम्म
फिर वो जब सिलेक्ट हो जाती है, जब वो हिस्ट्री क्रिएट कर देती है तो हिस्ट्री जस्टिस करती है इस बात के लिए कि इसने क्या कर दिखाया, देखिए इन्होंने नाम रोशन कर दिया और वो हिस्ट्री क्रिएट कर दिया।
हम्म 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 हम्म
तो जो हिस्ट्री आपके साथ जस्टिस करती है ना, वो मीडिया या लोग नहीं करते।
हम्म नहीं करते। और फिर उसके बाद फिर सब बोलेंगे हम हमको तो पता था ये कर लेती।
हाँ हाँ
<laughs> है ना। और आपको अपने लिए वही लाइन सुननी है कि वो वही व्यक्ति जो आपको क्रिटिसाइज कर रहा है वही व्यक्ति आके बोले कि अरे मुझे तो पता था ये कर लेगी।
हाँ,
ये लाइफ की अलग प्रकार की खुशी होती है फिर।
सही बात है।
हम्म और ये सिर्फ लड़कियों के लिए नहीं ना, लड़कों पे लागू होती है।
नहीं नहीं, इट्स ऑल जनरल.
बिल्कुल। और कुछ अगर पेरेंट्स भी अगर मेरा वीडियो देख रहे होंगे तो मैं पेरेंट्स को भी ये चीज़ बोलना चाहूँगी, जब आप लड़कों लड़कों को आप सुनाते हो ना ग्रेजुएशन के बाद में, क्या करेगा तू, घर पे बैठा है, हम फाइनेंशियली लड़कों को उनके पैरों पे खड़ा होने के लिए जितना प्रेशर करते हैं ना उनका करियर के लिए, सेम हमको लड़कियों के लिए करना चाहिए। मैं इस चीज़ को बहुत बार बोलती हूँ, बहुत प्रेशराइज तरीके से भी बोलती हूँ इस चीज़ को कि आपको फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट होना चाहिए और ये ऑप्शन नहीं होना चाहिए।
क्या डिफरेंस आप क्या डिफरेंस आप महसूस करती हैं मैम? ये ना मैं मैं तो किसी हद तक जान रहा हूँ, पर मैं ना ऑडियंस के लिए भी वो करना चाहता हूँ, क्योंकि कई लोगों का अभी भी मतलब एक रहता है ना कि हाँ शादी कर लेंगे, कुछ हो नहीं रहेगा। आपको क्या डिफरेंस लगता है एक फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट वुमेन और जो डायरेक्टली किसी पर डिपेंड हो जाते हैं, उनमें आपको क्या मेजर डिफरेंस दिखता है as in confidence, as in मतलब किसी भी टर्म्स पे?
हम्म। बिल्कुल, अगर आप मान लीजिए किसी पे भी डिपेंड है, है ना, तो आप डिपेंड हैं, फिर आपकी पूरी लाइफ डिपेंड है।
हम्म।
आपको हर एक छोटी से छोटी चीज़ों से लेके बड़े से बड़े डिसीजन में भी आप इन्वॉल्व नहीं होंगे, बिकॉज आपको एक नाम के साथ आपको डिपेंडेंसी आपकी ऑलरेडी हो चुकी है और उसका जो डिसीजन होगा वही आपका डिसीजन होगा, बाय डिफ़ॉल्ट मान लिया जाएगा। क्या आप अपनी लाइफ ये चाहते हैं? क्या ऐसी लाइफ आपको पसंद है? नहीं, मुझे नहीं लगता किसी को भी ऐसी लाइफ पसंद होगी। तो इसलिए आपको आपको डिपेंड होना ही पड़ेगा, है ना। और डिपेंड मतलब फाइनेंशियली डिपेंड होना पड़ेगा आपको। अगर आपके हाथ में आप आप अपना खुद का खर्चा उठा पा रही हैं, आप अपनी फैमिली का खर्चा उठा पा रही हैं, आप इतनी कॉन्फिडेंट हैं कि भाई मैं कहीं पे भी जाऊंगी तो मैं कुछ भी कर सकती हूँ, मतलब आपको आ, मैं कहीं जाऊंगी, अगर मुझे प्रॉब्लम हुई, यहाँ से मुझे दिल्ली जाना है, दिल्ली से जम्मू कश्मीर जाना है, जम्मू कश्मीर से अरुणाचल जाना है, तो आप अगर इतनी कॉन्फिडेंट हैं अपने अपने ऊपर कि ठीक है मुझे विदाउट योर सपोर्ट, ना फाइनेंशियली ना गाइडेंस ना कुछ नहीं, ठीक है, आप भी तो पढ़ी है ना, ग्रेजुएट आप भी है ना, ठीक है, तो आप अपने बच्चे को लेके आप दिल्ली भी जाएंगे, आप जम्मू कश्मीर भी जाएंगे, आप अरुणाचल प्रदेश भी जाएंगी, आप रामेश्वरम भी जाएंगे और उसके बाद फिर वापस आप रायपुर आ रही हैं या छत्तीसगढ़ आ रही हैं और विदाउट सपोर्ट अगर आ रही हैं तो फिर हम आपको मान सकते हैं वुमेन एम्पावरमेंट में आपका भी सहयोग है,
हम्म हम्म। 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 बहुत सही।
है ना। लेकिन आप अगर डिपेंड है और किसी भी प्रकार से डिपेंड है, आप अगर गाइडेंस ले रही हैं वहाँ पे, आप अगर गाइडेंस लेने का अर्थ ये नहीं हुआ कि थोड़ा बहुत भी ना पूछ रहे हैं, गाइडेंस लेने का अर्थ ये है कि वहाँ पे भी जाके मैं ये चली जाऊँ, मैं वहाँ चली जाऊँ, मुझे ये पैसा पहुँचा दीजिए, मुझे ये काम कर दीजिए, तो फिर वो गलत हो गया, है ना। आपको फाइनेंशियली डिपेंड होना पड़ेगा, आपके खुद के निर्णय होने चाहिए, खुद का डिसीजन होना चाहिए, आपकी खुद का एक माइंडसेट होना चाहिए, खुद के निर्णय होने चाहिए, खुद का पर्सपेक्टिव होना चाहिए, ज़रूरी है।
एज ए डिप्टी कलेक्टर आप कैसे इन चीज़ों को देखती हैं? आप सोसाइटी में जाती हैं, लोगों का क्या पर्सपेक्टिव रहता है आपके लिए, और पहले कैसा था और अभी कैसे चेंज हुआ?
आप एक चीज़ को गौर करिएगा कि अगर आप किसी पद में होते हो और अगर आप किसी बात को बोलते हो, है ना, तो वज़न होता है, बस इतना ही अंतर है।
हम्म। हम्म। जो वजन होता है,
मतलब मैं पर्सन वही हूँ, मैं शायद आज मैं पद में नहीं होती और मैं इस बात को बोलती तो मेरी बात को कोई नहीं सुनता। अगर मैं किसी लड़की को बोलती कि तू तैयारी कर, तू फाइनेंशियली डिपेंड अभी मतलब इंडिपेंडेंट रह तू, है ना, किसी के ऊपर डिपेंड मत हो, अगर मैं ये बात को बोलती तो वो शायद ना सुनती। लेकिन आज चूँकि मैं खुद भी वो जीवन जी रही हूँ, खुद वो सारी चीज़ें मैंने अपनी लाइफ में आ, मैं अपनी लाइफ में आगे बढ़ी हूँ उन सब चीज़ों से, और तब मैं अगर वो उस चीज़ को बोल रही हूँ तब वो समझेगी कि नहीं, अगर दीदी बोल रही है मतलब वो चूंकि वो पूरा एक्सपीरियंस उनकी लाइफ का अनुभव है इसलिए वो बोल रही है, तो उस चीज़ को वो वैल्यू करेगी। तो ये तो अंतर होता है, बिल्कुल होता है। हमारा अभी समाज इतना हिपोक्रेट है <laughs> इतना है थोड़ा सा।
हम्म। कभी कोई ऐसा इंसिडेंट जो आप शेयर करेंगे जिस डिप्टी कलेक्टर का आपको ऐसा लगा हो कि यार मज़ा आ गया, वी क्रिएटेड अ चेंज, मतलब ये पॉइंट मेरे को यार मज़ा आ गया, मतलब ये मेरे को ज़िंदगी भर याद रहेगा, कुछ आपको ऐसा याद आता है?
हाँ, मुझे आ, मैं बहुत ज़्यादा टच्ड हूँ, जो अभी आपने बोला ना महिलाएं वाला, तो मैं उसी की ही बात बता रही हूँ।
हम्म।
मैं बहुत ज़्यादा टच्ड हूँ इस चीज़ से कि आ, लोग बोलते हैं ना कि एक्चुअली मैं महिला सशक्तिकरण को बहुत सारे लोग जोड़ देते हैं कि आ, अगर आप एजुकेटेड हो, है ना, तो ही आप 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 जो हमारी अर्थव्यवस्था है उसी में आप सहयोग कर पाओगे, ऐसा नहीं है।
हम्म।
हमारे देश में, हमारे राज्य में अभी भी बहुत सारी महिलाएं ऐसी हैं जो हो सकता है आठवीं पढ़ी हो, हो सकता है पाँचवीं पढ़ी हो, हो सकता है बारहवीं पढ़ी हो, लेकिन बहुत अच्छा काम कर रही हैं।
वही रिसेंटली मिला भी है बहुत सारे अवार्ड्स जो।
हाँ, बहुत सारे अवार्ड्स भी मिले हैं।
हम्म।
तो आपको कहीं से भी आपको ये नहीं होना चाहिए कि अगर कोई व्यक्ति कम पढ़ा है या फिर वो व्यक्ति अगर जिनके पास डिग्रियां कम है तो वो कम उसके पास में टैलेंट है, ऐसा नहीं होता। मैं जब काम कर रही थी, मैं जनपद सीईओ थी। जनपद सीईओ के दौरान एक्चुअली में मुझे बहुत ज़्यादा ये मौका मिला कि मैं महिलाओं से जुड़ सकी। मैं हमारे एनआरएलएम ग्रुप होता है, महिला स्व सहायता समूह ग्रुप होता है, वो पूरा महिलाओं का ही है। उसमें क्या रहती है कि महिला होती है, वो महिला दस बारह दस बारह महिलाएं मिलकर अपना संगठन बनाती है और उसके अनुसार वो जो भी बिजनेस अगर करना चाहती है तो वो बिजनेस करती हैं और उसको गवर्नमेंट भी सपोर्ट करती है, उनको लोन्स देती है और उसके लोन से फिर वो अपना काम आगे करती हैं। आप यकीन नहीं मानेंगे, बहुत सारी महिलाएं गाँव में आज अपने जो हम लोग बोलते हैं ना स्टार्टअप, वो स्टार्टअप कर रही हैं।
हम्म।
आप उनको नहीं पता कि मैं स्टार्टअप कर रही हूँ, उनको इतने टेक्निकल टर्म्स नहीं आते, लेकिन वो कर रही हैं और इतना अच्छा काम कर रही है ना।
हम्म।
मतलब मुझे लगता था वो चीज़, मैं वहाँ पे मैं भूल जाती थी कि मैं डिप्टी कलेक्टर हूँ करके, लिटरली। मतलब मैं जब उनके साथ बैठती थी और उनके जो बिजनेस प्लान्स हैं उनको जब जानती थी, क्योंकि मैं जनपद सीईओ थी, तो मुझे उनके साथ में बैठने का और सारा चीज़ जो उनकी जो भी उनके सिनारियो होते थे वो सबको समझने का ज़्यादा मौका मिला मुझे।
हम्म। हम्म।
तो जब मैं उनको देखती थी, उनकी लाइफ के प्रति उनका जो व्यू था वो देखती थी मैं, तो मुझे लगता था कि ये मतलब हम सामान्य भाषा में बोल देते हैं, अगर कोई ग्रेजुएट हुआ रहता है, मतलब पढ़ा लिखा, कोई बाकी कम पढ़ा है तो हम अनपढ़, सामान्य भाषा में हम बोल देते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। वो इतना अच्छा बिजनेस रन कर रही हैं, बहुत अच्छे अपने फैमिली को सपोर्ट कर रही हैं, अपने आप को सपोर्ट कर रही हैं, उनको बोलते हैं सशक्त महिलाएं। और उनको अगर आप बोल देंगे कि आ, हम चूँकि उसमें एनआरएलएम में हम दीदी बोलते हैं, उनको दीदी करके संबोधित करते हैं, तो आप उनको कोई भी काम दे दो, वो थोड़ा सा ट्रेनिंग लेंगी और उसके बाद वो काम करेंगे और बहुत अच्छा काम करेंगी।
हम्म।
मतलब कैटरिंग से लेके, टेंट हाउस से लेके, फोटोग्राफी से लेके, आ, कुछ चीज़ें बनाने से लेके, मतलब मैं बेसिक महिलाओं वाला काम नहीं बोल रही हूँ ना, बड़ी बिजौरी बनाना, सिलाई कढ़ाई करना, मैं वो काम नहीं बोल रही हूँ।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैं वो काम बोल रही हूँ जो आ, मतलब लड़के लोग भी करते हैं।
हम्म।
ट्रेवल एजेंसी चलाती हैं, टेंट हाउस चलाती हैं, तो ये सब वो काम। और हाँ, एक और चीज़ है आपका, जैसे मैंने कहाँ का देखा था, असम साइड का है शायद, असम या अरुणाचल प्रदेश का है, मैं थोड़ा सा भूल रही हूँ।
हम्म। हम्म।
वहाँ का मैंने वीडियो देखा था, उसमें लड़कियाँ पार्लर चलाती है, जेंट्स पार्लर।
मतलब जेंट्स का बाल कट करती, मतलब हमने ये देखा है कि लड़के लोग लड़कियाँ पार्लर गर्ल्स का बाल कट करते हैं, है ना, लेकिन वहाँ पे वो था, मतलब आप देखिए ना हमारा समाज कितना आगे बढ़ रहा है इस चीज़ पे कि वो लड़कियाँ हैं जो हैं वो जेंट्स पार्लर चला रही हैं और उसका समाज भी सपोर्ट कर रहा है।
हम्म हम्म। मैंने एक वीडियो देखा था, वो लेडीज ट्रक का टायर चेंज करके दिखा देती थी।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
अब आप सोचिए कि मतलब जो कुछ चीज़ें पुरुष प्रधान बना के रखे हुए हैं हम लोग, उसको करके दिखा देते हैं।
नहीं बनाया किसी ने नहीं है। ये चीज़ ना गलत है कि हम लोग जब महिला सशक्तिकरण की बात करते हैं तो हम लोग लड़कों की लाइन को कट कर देते हैं या फिर छोटा कर देते हैं, ऐसा नहीं है, है ना।
हम्म। हम्म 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 हम्म
ये है कि हाँ ठीक है, कुछ था ऐसा सिचुएशन था कि हम नहीं कर पाए, पर आज हमको भी आगे बढ़ाने के लिए लड़कों ने ही सहयोग दिया है।
हम्म
आज भी हमको जो मौका दिया है वो भी किसी न किसी हमारे भाई ने ही दिया है हमको आगे बढ़ाने के लिए।
हम्म
हमको ये चीज़ भूलना नहीं चाहिए, है ना। हमको ऐसा नहीं हम लड़के की लाइन को छोटी करके हम अपनी लाइन बड़ी करेंगे, हम ऐसा नहीं करेंगे, है ना।
thank you so much ma'am, thank you so much,
ये गलत बात है, मतलब मेरे हिसाब से गलत है।
thank you so much ये बात आप कहे, क्योंकि ये है रियल एम्पावरमेंट।
हम्म।
ये नहीं कि आप किसी को नीचा दिखाते हुए ये बोलो कि इन्होंने मौका नहीं दिया।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
हर चीज़ में कोई हेल्प करा, जैसे, जैसे आज यहाँ पर आपको आपके हस्बैंड नहीं हाँ।
लाने के लिए भी तो मुझे किसी ने हेल्प किया है, किसी लड़के ने ही हेल्प किया, किसी कोई, अब वो कोई भी रूप में हो सकता है, वो मेरे पापा हो सकते हैं, वो मेरा भाई हो सकता है, वो मेरे हस्बैंड हो सकते हैं, वो कोई भी हो सकता है ना।
हाँ हाँ। हम्म
पर था तो कोई मतलब मर्द ही था ना कोई, तो मैं उसके उन्होंने उनके सेक्रीफाइसेस को मैं ऐसा नहीं बोल सकती कि ये मेरी मेहनत है।
हम्म। हम्म
भाई मैं, मेरे पीछे बहुत लोगों की मेहनत है, उसमें से एक उनकी भी है।
हम्म हम्म। मैम अब कुछ क्वेश्चंस हैं स्टूडेंट्स की तरफ से, क्योंकि मैंने पहले से ही बता दी थी कि रुचि शर्मा मैम आने वाली हैं, तो आपके लिए बहुत सारे क्वेश्चंस आए हुए हैं और बहुत अच्छे क्वेश्चंस आए हुए हैं, तो एक एक करके मैं चाहूँगा कि आप सारे क्वेश्चंस के आंसर दें।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
सबसे पहला है कि ओवर थिंकिंग से कैसे डील करें, क्योंकि है चांसेस हैं, हम लोग जब पढ़ाई करते हैं ना, हम बहुत सारी चीज़ें सोचते रहते हैं, ये भी करना है, ये भी करना है, ये नहीं हुआ तो क्या करेंगे, ऐसे थॉट्स नॉर्मली आते हैं, तो कैसे डील करना चाहिए?
ना भविष्य में जियो ना भूत में जियो, वर्तमान में जियो। वर्तमान का आनंद लो और वर्तमान में जियो। आप मत सोचो ज़्यादा, आप सो, आपके सोचने से भी कुछ नहीं होगा। अगर कुछ ऐसा होता कि मैं इतने इतने डेसिबल में सोचूंगा तो ये परिवर्तन हो सकता, अगर इतनी ताकत होगी अगर आपके सोचने में तो बिल्कुल सोचिए, नहीं है ना ताकत, मत सोचिए, काम करिए बस, सिर्फ काम करिए, बिल्कुल मत सोचिए।
हम्म हम्म। काम करना इम्पोर्टेंट है, वर्क करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और जिस समय आप मतलब वर्क करने लगते हैं ना, तो ऑटोमेटिकली थॉट्स थोड़े कम हो ही जाते हैं।
हाँ, और अगर आपको ऐसे कोई थॉट्स आ भी रहे हैं जो आपको आपके काम से आपको डिस्टर्ब कर रहे हैं, तो आप अपने आप से ही सवाल पूछिए, क्या मेरे ऐसे सोचने से कोई परिवर्तन हो सकता है?
हम्म हम्म हम्म
आपको खुद आपकी अंतरात्मा जवाब दे देगी। अगर हाँ जवाब देगी तो बिल्कुल सोचिएगा।
हम्म
आपकी, मेरे को नहीं लगता कि आपकी अंतरात्मा आपको जवाब देगी हाँ, वो भी बोलेगी कि नहीं।
है ना? तो बिल्कुल नहीं। आप, आप वर्तमान में जीजिए, आप बैगेज लेके मत चलिए, ना भूत का बैगेज लीजिए ना भविष्य का लीजिए, वर्तमान में जिए और काम करिए बस।
हम्म हम्म हम्म। एक और क्वेश्चन है, आजकल जो पीएससी क्वेश्चन पूछ रहा है उससे कैसे डील करें? मतलब एक नॉर्मली क्वेश्चन देखा गया है कि ना अभी थोड़ा सा शिफ्ट आ रहा है नेचर में, शायद आपको किसी ने पूछा होगा या बताया होगा कि ये चेंजेस कैसे आ रहे हैं और इससे कैसे डील करना चाहिए।
हम्म। हम्म हम्म हम्म। आ, हमको एक बात चीज़ समझनी पड़ेगी कि हम कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, हम स्कूल कॉलेज की तैयारी नहीं कर रहे हैं। हमारे पास में एक पर्टिकुलर, बहुत सारे बच्चे लोग को ये लगता है कि एक पर्टिकुलर सिलेबस है और सिलेबस से ही क्वेश्चन आएगा, ये ऐसा नहीं है।
हम्म।
हम कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, मतलब आप, हो सकता है आपके पास में पाँच पोस्ट हो, आपका अट्ठानवे परसेंट भी आ गया हो, आप पूरी दुनिया को बता भी रहे हो कि मेरा अंठानवे परसेंट आ गया है, लेकिन आपसे पहले वाले जो हैं उनका निन्यानवे परसेंट आया, एक जन का निन्यानवे दशमलव दो परसेंट आया, तीन परसेंट, चार परसेंट, पाँच परसेंट, तो वो टॉप फाइव में वो कवर कर लिया उन्होंने। अब वो कवर हो गया, उसके बाद आपका नंबर नहीं आया, तो आपका नाइन्टी एट परसेंट लाने से आपका कोई अर्थ नहीं बना। आपको ये चीज़ समझनी पड़ेगी कि आपका जो आप जिस एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो सिविल सर्विस की, वो बाउंडेशन वाली नहीं है। आपको उस लिमिट से बाहर भी आपके पास क्वेश्चंस आएंगे ही।
हम्म।
हाँ, अब आपकी तैयारी ऐसी होनी चाहिए कि आपको ये समझ होनी चाहिए, क्योंकि हम भी जब पढ़ते थे तो हमारे में भी ऐसे क्वेश्चंस आते थे, लेकिन हम जब पढ़ते थे तो हमको इतना पता रहता था कि ये क्वेश्चन मुझसे नहीं बन रहा, मतलब किसी से नहीं बन रहा है।
हम्म।
हमको ये कॉन्फिडेंस रहता था और हम वैसे क्वेश्चन को हम छोड़ भी देते थे, क्योंकि वो चार क्वेश्चन डिसाइड नहीं करता था।
हम्म।
हाँ, लेकिन अगर वो क्वेश्चन आ रहे हैं जो सबसे बन रहे हैं और आपसे नहीं बन रहे हैं, तो फिर वो कंपटीशन है और वो प्रॉब्लम क्रिएट करेगा आपको। क्योंकि कंपटीशन आपके उस क्वेश्चन, मान लीजिए आपका हंड्रेड क्वेश्चन है, पांच क्वेश्चन आपके आउट ऑफ सिलेबस आए या ऐसे क्वेश्चन आए जो नहीं बन रहे हैं, और वो पांच क्वेश्चन किसी से नहीं बन रहे हैं, तो वो तो नल एंड वाइड हो गया, जीरो हो गया वो तो पूरा।
हम्म।
अब आपका आपका कंपटीशन कितने में है? पंचानवे क्वेश्चन में है। हाँ, अब वो पंचानवे आपसे बनने चाहिए, आप उस पर फोकस करिए।
ये इम्पोर्टेंट है।
हम्म।
इसी से एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आया कि मैथ्स और रीजनिंग का कितना इम्पोर्टेंस है एग्ज़ाम में भी और एग्ज़ाम के बाद भी, एज अ जॉब पर्सनैलिटी अगर हम लोग देखें तो कितना इम्पोर्टेंस रहता है मैथ्स और एप्टीट्यूड का?
मैथ्स और एप्टीट्यूड का तो लाइफ में इंपॉर्टेंस है, क्योंकि आ, हम लोग जब रीजनिंग में हम जाते हैं तो हम रीजनिंग में क्या पढ़ते हैं?
हम्म।
डिसीजन मेकिंग पढ़ते हैं, कम्युनिकेशन स्किल पढ़ते हैं। हम बहुत सारे हमारे पास में तथ्य होते हैं जिनको हम पाई चार्ट के माध्यम से या फिर ग्राफ के माध्यम से हम समझ समझते हैं उसमें। और अगर हमारा डिसीजन मेकिंग ही अच्छा नहीं है, हमारा कम्युनिकेशन स्किल ही अच्छा नहीं है, तो वो एग्ज़ाम क्या, वो तो लाइफ में फिर हम अनसक्सेसफुल रहेंगे।
हम्म।
क्योंकि अगर आप जब अधिकारी बनते हैं उसके बाद फिर आपके पास में फाइल्स आनी स्टार्ट होती है।
हम्म। हम्म।
फाइल्स आती है तो वो जो शब्द लिखे रहते हैं जो फाइल्स में, अगर वो जिस प्रकार से लिखा है और उसी प्रकार से आप उसको समझ रहे हैं तब तो ओके है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अगर आप उस, आपके अंदर वो समझ ही नहीं है, आप उस चीज़ को समझ ही नहीं पा रहे हो, तो फिर आप आप अच्छे अधिकारी नहीं बन पाओगे।
हम्म।
फिर आपकी काम पेंडेंसी होने लग जाएगी। आप बहुत सारी ऐसी चीज़ों से डील करने लग जाएँगे जो मे बी शायद उस चीज़ के लिए नेसेसरी ही ना हो। तो आपको डिसीज़न मेकिंग आना चाहिए। आपको ये पता होना चाहिए कि अगर आप किसी सिचुएशन में फंस गए हैं तो डिप्लोमेट डिप्लोमेसी क्या होती है? हमको कैसे उससे बाहर निकलने हैं? तो रीजनिंग आपका पढ़ाई तक नहीं है। वो आपका पढ़ाई के बाद भी जब आप सर्विस लाइफ में आते हो, तब भी इंपॉर्टेंट है और इवन आपकी लाइफ में इंपॉर्टेंट है। सेम वैसी मैथ्स है। मैथ्स में भी जो बेसिक मैथ्स होता है, मैं पीएचडी की बात नहीं कर रही हूँ, बेसिक मैथ्स, वो तो आपके आम जीवन में भी इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट रखता है।
हम्म हम्म
मतलब आपको परसेंटेज तो आना ही चाहिए कि आप मान लीजिए कोई घर खरीदने जा रहे हो, कोई वहाँ पे अगर सामने जो ठेकेदार है आपका, अगर वो कुछ समझा रहा है, आप उस चीज़ को समझ नहीं पा रहे हो, तो फिर वो तो प्रॉब्लम हो गया ना। सेम वैसे ही आप अधिकारी बन गए, आपको बेसिक मैथ्स नहीं आता, आपके पास में बहुत सारी योजनाओं के पैसे होते हैं, बहुत सारे आपको उन पैसों को डिस्ट्रीब्यूट करना होता है, उन उनका पूरा बजट का आपको देखना पड़ता है। आप उन चीज़ों को नहीं समझ पाओगे तो फिर कैसे काम करोगे आगे? बेसिक हर सब्जेक्ट आना चाहिए। सिविल सर्विस कहीं से भी आपको ये नहीं बोलता कि आपको पर्टिकुलर किसी सब्जेक्ट में पीएचडी होना चाहिए, वो आपका सामान्य ज्ञान है। आपको सामान्य रूप से आपको हिस्ट्री भी आना चाहिए, ज्योग्राफी भी आना चाहिए, आपका मैथ्स भी आना चाहिए, आपका साइंस भी आना चाहिए, आपका समाजशास्त्र भी आना चाहिए, आपको दर्शन शास्त्र भी आना चाहिए। ये सारे सब्जेक्ट अगर शामिल किए गए हैं तो बहुत सोच समझ के शामिल किए गए हैं। और आपको ये आप जिस लाइफ का आप जा रहे हैं, जिस लाइफ का आप सपना देखते हैं, उस लाइफ के लिए आपको प्रिपेयर कर किया जा रहा है इस एग्ज़ाम के माध्यम से। ये उसका ए बी सी डी है।
हम्म, सही। मैं इसी का क्योंकि एक एग्जांपल मैं भी पढ़ाता हूँ तो ना बताता हूँ कि किसी भी चीज़ के डिक्रीज्ड टू नाइन्टी परसेंट और डिक्रीज्ड बाई नाइन्टी परसेंट में फ़र्क होता है।
हम्म।
ये है एप्टीट्यूड।
हम्म।
एक वर्ड सिर्फ़ टू और बाई सब कुछ चेंज कर देता है।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
और अगर यही चीज़ आपके साथ मेन जॉब के टाइम पे हो रहा होगा, आपका कॉन्फिडेंस लेवल भी कितना डाउन चला जाएगा और आप ये सोचोगे मैं कहाँ आ गया।
हम्म। हम्म। आपको अपने जॉब जब आप सर्विस में आओगे तो आपके पास में कई बार सिचुएशन आएँगी ऐसी जिसमें आप डिसीजन नहीं ले पाओगे कि मैं ये करूँ कि ये करूँ।
हम्म। हम्म।
तो आपको, आप जब वो फील्ड से गुजरे होंगे, आप रीजनिंग सॉल्व किए होंगे, तो फिर आपके पास में सिचुएशन होती है और उसमें से फिर बेस्ट सिचुएशन क्या है, कैसे मुझे आगे निकलना है, वो फिर आप इजीली सॉल्व कर लोगे।
हम्म।
इसलिए आपको आना चाहिए।
आना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आ, कुछ अदर पोस्ट ऑफ़ CGPSC के बारे में बताइए। लोगों को मतलब हाइप रहता है डिप्टी कलेक्टर बनना है डीएसपी बनना है पर इसके बाद भी जो पोस्ट होते हैं जो आपको लगता है कि अच्छे पोस्ट हैं जो पता रहने चाहिए उनके बारे में बताइए।
हाँ, हाँ, हाँ। बहुत अच्छे अच्छे पोस्ट होते हैं। मतलब जैसे देखिए आपका समाज कल्याण है ना, समाज कल्याण अधिकारी होता है, कितना अच्छा पोस्ट है वो।
हम्म। हम्म।
हम बोलते हैं ना कि हम समाज के लिए कुछ करना चाहते हैं, तो आप बिल्कुल उसमें जाइए।
हम्म।
आपको वृद्धों के लिए आप कर पाएंगे, आप दिव्यांगजन के लिए कर पाएंगे, आप तृतीय लिंग के लिए कर पाएंगे, आप जो होता है ना तीर्थ यात्रा योजना, ठीक है, आप वो कर पाएंगे।
हम्म। हम्म।
आप वो पूरे वर्ग को आप टच कर पाएंगे जिसका हम जो कोर है, जिसको हम सोचते हैं कि हमको कुछ करना है।
हम्म हम्म हम्म
आप समाज कल्याण अधिकारी के रूप में वैसा काम करते हैं। जब आप शिक्षा अधिकारी बनते हैं तो आप शिक्षा के क्षेत्र में कार्य करते हैं।
हम्म
जब आप खनिज अधिकारी बनते हैं तो आप जो हमारे मिनरल्स हैं, माइंस हैं, वो कैसे हमको यूज़ करना है, कैसे वो उसमें रॉयल्टी हमको लेनी है, क्या हमको करना है, हमको अपने संसाधन को साथ में रखते हुए हमको उस क्षेत्र का विकास कैसे करना है, वो सारी चीज़ें हम उसमें रहते हुए, खनिज अधिकारी रहते हुए काम करते हैं।
हम्म हम्म हम्म
जब हम जनपद सीईओ बनते हैं तो जनपद सीईओ तो कोर होता है। आपके समाज कल्याण की जो योजना है, आपकी शिक्षा की जो योजना है, आपके अन्य जो भी विभाग की योजना है, उसको ज़मीनी रूप में क्रियान्वित करने का कार्य जनपद सीईओ करता है। सभी विभागों से वो टच होता है। सचिव होते हैं, सरपंच होते हैं, जनप्रतिनिधि होते हैं, उनकी समस्याओं को सुनकर उनको उनकी समस्याओं को समाधान करना होता है। आपका आप जब आदिवासी विकास विस्तार जब आ, आप एसी ट्राइबल होते हो तो एसी ट्राइबल के रूप में आप ट्राइबल क्षेत्र में बहुत अच्छा काम कर सकते हो। आपकी पूरी योजनाएं उससे रिलेटेड होती हैं। इस प्रकार से बहुत स्कोप है हमारे इसमें। हमारे सिर्फ ऐसा नहीं है कि ऊपर के जो पोस्ट दिख रहे हैं डिप्टी कलेक्टर डीएसपी बस उतने ही है, उसके अलावा भी बहुत अच्छे अच्छे पोस्ट हैं। आप तहसीलदार रहते हो, आप पूरे तहसील का, हम बचपन में भी सुनते थे आप तहसीलदार है करके, तो आप वो पूरे तहसील के ज़मीनी जो काम है, राजस्व संबंधी जो कार्य है, आप वो कार्य करते हैं वहाँ पे एज अ तहसीलदार।
हम्म। हम्म।
कार्यपालिक मजिस्ट्रेट होते हो आप, मजिस्ट्रियल कार्य करते हो आप, है ना।
हम्म हम्म
तो आपके पास में बहुत सारे स्कोप है सिविल सर्विसेज में, ऐसा नहीं कि आपके पास एक ही है।
हम्म।
हाँ, लेकिन ये है कि हाँ उस चीज़ को माना जाता है डिप्टी कलेक्टर डीएसपी को, तो लोग को बस ये लगता है कि डिप्टी कलेक्टर डीएसपी, ऐसा नहीं है, और भी बहुत सारे हैं।
हम्म। बहुत, क्योंकि ना ये ये जानकारी बहुत इम्पोर्टेंट है लोगों को ना यूजुअली पता नहीं रहता है कि कहाँ जाना चाहिए और क्या रहता है ऑप्शंस।
हम्म।
और लोग ये भी सोचते रहे ना कि अ, कई लोगों का एम सिर्फ डिप्टी कलेक्टर रहता है, तो ऐसे कौन से पोस्ट हैं जहाँ पर तैयारी करने के लिए थोड़ा सा टाइम मिल सकता है।
हाँ हाँ हाँ।
ऐसे मेजोरिटी लोग हम लोग देखते हैं।
हाँ, और अ, कई बार ऐसा भी होता है कि देखिए आपको क्या है बैसठ साल नौकरी करनी है उस पर्टिकुलर उस पोजीशन पे, तो आपको अपनी पर्सनैलिटी के अनुसार भी कार्य करना पड़ेगा।
हम्म। बहुत सही।
मतलब बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनको फील्ड का काम पसंद होता है, बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनको टेबल वर्क पसंद होता है, बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिसको दोनों पसंद होता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
मतलब मैं टेबल भी कर लूँ फिर मैं फील्ड भी चले जाऊँ।
बहुत सारे लोग मतलब आपको अपने अकॉर्डिंग जो जॉब आपको चुनना चाहिए, मुझे ऐसा लगता है।
हम्म।
आपको ऐसा नहीं है कि सबके सब जो कर रहे हैं वही मैं करूँ, ऐसा नहीं है। देखिए, कोई भी अच्छा नहीं है, कोई भी बुरा नहीं है। हाँ, आप अगर अपने मन चाहा पोस्ट में आप जाओगे तो आप खुशी खुशी काम करोगे, फिर आपको काम बोझ नहीं लगेगा, फिर आपको कभी भी शिकायत नहीं रहेगी, अपनी लाइफ से भी शिकायत नहीं रहेगी, अपनी जॉब से भी शिकायत नहीं रहेगी।
जैसे डीएसपी का पोस्ट है है ना?
हाँ।
ट्वेंटी फोर सेवन जॉब है।
बिल्कुल, वो फील्ड वर्क है पूरा।
कहीं भी रह सकते हो आप, वो फिजिकली आपको वैसा रहना पड़ेगा एक्टिव, थोड़ा सा मतलब होम सिकनेस वाले हो तो बहुत दिक्कत होगी।
हम्म। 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 बिल्कुल नहीं।
तो ये मतलब एक वो पर्सनालिटी अगर पहले से पता रहे ना, वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
हाँ। बिल्कुल ज़रूरी है वो। आप अगर पेड़ों से प्यार करते हो, वृक्ष से प्यार करते हो, पौधों से प्यार करते हो, तो आप वन विभाग में जाइए, उसमें काम करिए, उद्यान विभाग में जाइए, आप उसमें कार्य करिए।
हम्म। हम्म हम्म
अगर कृषि से आपको लगाव है तो आप कृषि अधिकारी बनिए, आप उसमें जाइए। तो आपके पास में बहुत सारे स्कोप हैं, आप वो उसमें से कोई सा भी आप चूज़ कर सकते हो।
हम्म हम्म,
तो आपको वो चीज़ पहले से ही, शुरू से ही आपको एटलीस्ट जब आप इस फील्ड में आ रहे हो तो आपको बेसिक नॉलेज एटलीस्ट इन पदों का होना चाहिए।
होना चाहिए।
हाँ।
और अ, सब लोगों को बताना चाहता हूँ, हम लोगों ने कोशिश की है कि अलग अलग डिपार्टमेंट्स के ऑफिसर को लाया जाए, जैसे ईएसआई हो गया, सीपीओ हो गया, और भी ऐसे जो डिपार्टमेंट्स होते हैं सबके इंटरव्यू डले हुए हैं, तो वो एक्चुअल में हेल्प करता है आप लोगों को।
हम्म हम्म हम्म।
तो थोड़ा स्क्रॉल करके देख लीजिएगा आपको जो भी जानना हो। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर जाते हैं कि डेली रूटीन क्या रहता है डिप्टी कलेक्टर का, कितने बजे उठते हैं, क्या क्या काम करते हैं, कैसे और कितने बजे वापस आना रहता है?
हमारा twenty four into seven job होता है, क्योंकि जैसे डिप्टी कलेक्टर एक्चुअली में ऐसा नहीं होता, वो अलग अलग भूमिकाओं में रहता है। जैसे मैंने पहले ही बताया, वो जनपद सीईओ भी रहता है, स्टार्टिंग के डेज में जनपद सीईओ रहता है, तहसीलदार रहता है, फिर जैसे जैसे आ, आ, उस मेच्योर होता जाता है तो उसके सीनियर होते जाते हैं जैसे जैसे, उसके बाद फिर उनको अलग अलग भूमिकाएँ मिलती जाती है। और हर भूमिका में आपका वर्क एक्सपीरियंस अलग होता है, आपकी डिमांड अलग होती है। आप मंत्रालय में कार्य कर रहे होते हैं तो आपका टाइमिंग अलग होता है, आप फील्ड में कार्य कर रहे होते हैं तो आपका टाइमिंग कर अलग होता है, आप एसडीएम के रूप में कार्य कर रहे हो तो आपकी टाइमिंग अलग है, आप निगम में अगर आप कार्य कर रहे हो, नगर निगम आयुक्त हैं तो वहाँ पे टाइमिंग अलग है। तो ऐसा कोई फिक्स टाइमिंग नहीं होता। हाँ, लेकिन ये twenty four into seven job होता है, ये ज़रूरी।
फोर इंटू सेवन रहता है।
बिल्कुल।
अच्छा। हाँ, इस CGPSC के जर्नी में खुद को मोटिवेट कैसे रहें, तो मैम ने ये जवाब दे दिया है कि वो इंटरनल होना चाहिए, आपको खुद से बात करना है, वो इम्पोर्टेंट है।
हम्म। हम्म।
आंसर राइटिंग में पेन का क्या रोल रहता है, मतलब कौन सा पेन इस्तेमाल करना चाहिए राइटिंग प्रैक्टिस के लिए?
हम बोलते हैं ना, युद्ध में जा रहे हैं तो हमारा तलवार ही अगर अच्छा नहीं रहा तो फिर हम युद्ध कैसे लड़ेंगे? युद्ध में अगर जा रहे हैं तो अपने तलवार की धार में आप ज़्यादा समय आपको पूरा आपको हंड्रेड परसेंट श्योर होना पड़ेगा कि ये तलवार में मेरी ग्रिप कैसी है, उस तलवार की धार कैसी है, अगर मैं मूवमेंट ले रहा हूँ तो वो मूवमेंट कैसी हो रही है।
हम्म।
तो कलम आपकी तलवार है वहाँ पे, और मेरी मेरी जो तलवार है कोई ज़रूरी नहीं वो आपकी भी तलवार हो, है ना।
बहुत सही, बहुत सही।
हो सकता है मेरे पेन में, हो सकता है मैं जो पेन यूज़ कर रही हूँ, जो ग्रिप है, हो सकता है वो आपके लिए ना हो, या फिर आप जो कर रहे हो मेरे लिए ना हो। तो आप इसमें अच्छा सा अपना थोड़ा सा समय इन्वेस्ट करिए।
हम्म।
आप देखिए, तीन चार पेन लीजिए आप, और तीनों चारों पेनों को आप यूज़ करिए, आंसर राइटिंग करिए, स्पीड में आंसर राइटिंग करिए। ऐसा देखिए कि कौन से पेन है जिसमें आप स्पीड में अच्छा काम कर पा रहे हो।
हम्म।
और ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ये आज तक मुझसे किसी ने नहीं पूछा, और जबकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है ये, क्योंकि हम कुछ भी रैंडम कोई कोई भी पेन यूज़ कर लेते हैं, ऐसा नहीं है।
हम्म। बहुत इम्पोर्टेंट।
आप और जिस पर्टिकुलर पेन को आप यूज़ कर रहे हो उसी पेन को ही आप यूज़ करिए।
हम्म।
जैसे मेरी आदत भी है वो, अभी भी मेरी आदत है कि मैं जिस पेन को यूज़ करती थी पहले भी जो यूज़ करती थी, अभी भी जब मैं कुछ चीज़ लिखती हूँ तो मैं आज भी वही पेन यूज़ करती हूँ, क्योंकि मेरा हाथ पूरा उसमें बैठा हुआ है।
हम्म। हम्म।
तो ये बहुत अच्छा क्वेश्चन था।
कमेंट में आ जाने वाला है कौन सा पेन, तो आप पहले ही बता दीजिए।
<laughs> नहीं, मैं हम मैं जब उस समय स्कूल में हम लोग जब पढ़ते थे तो रेनॉल्ड का पेन आता था, और मुझे रेनॉल्ड ही सूट होता है, तो मैं रेनॉल्ड से ही लिखती थी।
हम्म हम्म। हम्म। रेनॉल्ड्स के पेन से।
और आज भी है वो, अब तो पेन अब वो वाला थोड़ा सा ओल्ड फैशन हो गया है, तो आज के बच्चे लोग पता नहीं वो चीज़ को नहीं जानेंगे, लेकिन अब वो है, हम मेरा ग्रिप उसी में बनता है।
हम्म। बहुत सही। मुझे वो याद आ गया ना, वो हैरी पॉटर में रहता है ना जिसकी स्टिक रहती है वो उसी को सूट करती है।
हाँ <laughs> उसी को सूट करती है, वही है।
<laughs> नेक्स्ट क्वेश्चन है, how to avoid negative thoughts during your preparation. तो ये तो आपने बता दिया कि थोड़ा सा स्पिरिचुअलिटी की तरफ आप जाएंगे, अपने आप से क्वेश्चन करेंगे तो आपको थोड़ा बेटर फील होगा
हाँ। हम्म। और नॉट ओनली प्रिपरेशन में, वो लाइफ में भी काम आएगा आपके।
लाइफ में भी।
हम्म।
थर्ड है, during your preparation which type of problems you faced and how you overcome it. आपने क्या क्या फेस किया जो आपको लगता है याद आता है बहुत ज़्यादा?
मैंने कभी प्रॉब्लम्स में ध्यान नहीं दिया, कभी नहीं। मतलब मुझे सुबह नहीं पढ़ना पसंद था, मैं कभी नहीं उठती सुबह छः बजे, तो मुझे नहीं पसंद, मैं रात को पढ़ती थी। मुझे आ, मुझे अगर कुछ चीज़ याद नहीं हो रही है, अगर कुछ चीज़ मुझे आ, ऐसा है, जैसे समाजशास्त्र, मैंने कभी नहीं पढ़ा समाजशास्त्र, मुझे वो समझ भी नहीं आता था समाजशास्त्र, तो मैंने कभी उसको प्रॉब्लम जैसे देखा ही नहीं, मैंने उसको चैलेंज देखा कि ऐसा क्या चीज़ है जो मेरी समझ में नहीं आएगा, आएगा बिल्कुल आएगा, अरे दस बार पढ़ूंगी, पंद्रह बार पढ़ूंगी तब समझ में आएगा, लेकिन आएगा।
हम्म। हम्म।
तो मैं उस पर ज़्यादा फोकस की। मुझे पता है कि मेरे कौन से सब्जेक्ट हैं जिसमें मैं कम अगर ध्यान दूंगी तो उसमें भी मेरा काम आ, मैं अच्छे स्कोर कर लूँगी, तो मैंने उसमें कम ध्यान दिया। लेकिन जो मुझे चैलेंज आए, आप उसको एज अ चैलेंज लीजिए, प्रॉब्लम ना लीजिए।
और चैलेंज को जब आप बीट करोगे तो फिर जो आपको खुशी होगी वो बहुत अच्छी खुशी होगी। तो प्रॉब्लम्स के जैसे मत देखिए, अगर आपको पर्टिकुलर कोई सब्जेक्ट नहीं समझ में आ रहा है, नहीं पसंद आ रहा है, या उसमें इंटरेस्ट नहीं आ रहा है, तो उसी सब्जेक्ट को ज़्यादा टाइम दीजिए, उसी को ही ज़्यादा पढ़िए। नोट्स भी आपके उसी सब्जेक्ट के प्रॉपर अच्छे से बनाइए।
मुझे नहीं पता बाकियों को एहसास हो रहा है कि नहीं, पर ना इतने ज़्यादा पॉजिटिव वाइब्स है ना इस रूम में अभी, क्योंकि हर चीज़ का एक सोल्यूशन है जो कि आप खुद हो।
<laughs> हाँ बिल्कुल, खुद हो आप, आपके आंसर्स आपको कोई नहीं दे सकता। आप क्या प्रॉब्लम फेस कर रहे हो वो आप जानते हो। हो सकता है जो आपके प्रॉब्लम है वो मेरे नहीं है, हो सकता है जो मेरे प्रॉब्लम है वो आपके नहीं है, और हर व्यक्ति की लाइफ में प्रॉब्लम है।
हम्म।
आप ये मत सोचिए कि आप ही की लाइफ में प्रॉब्लम है। आप यहाँ से, अगर मैं यहाँ से नूतन चौक तक जाऊंगी और नूतन चौक तक जाते जाते मैं दस व्यक्ति से पूछूंगी तो दस व्यक्ति मेरे को दस प्रकार की प्रॉब्लम बता देंगे। तो हर की लाइफ में प्रॉब्लम है, आपको अपनी प्रॉब्लम से खुद डील करना है और वो आना चाहिए आपको।
एक बहुत अच्छा क्वेश्चन है ma'am, you are looking really good. इसके इसके पीछे का सीक्रेट क्या है आपकी खूबसूरती का?
पता नहीं, मैं कभी अपने आप को खूबसूरत मानती नहीं हूँ। हाँ, बट ये है कि मैं खुश रहती हूँ, हमेशा खुश रहती हूँ। मुझे लगता है कि हर चीज़ें अगर लाइफ में जो भी चीज़ हो रही है वो किसी ना किसी रीज़न की वजह से हो रही है, तो मैं कभी इतना पैनिक नहीं करती, कभी डिप्रेस नहीं होती, कभी कोई निगेटिव चीज़ अपने दिमाग में नहीं लाती।
हम्म। आप शुरू से ऐसे ही थे हमेशा से कि कुछ चीज़ से
हाँ, मैं हमेशा से ऐसे ही हूँ। मैं स्कूल में भी थी, मेरे जो आप पुराने फ्रेंड्स थे उनसे भी आप मिलोगे तो आपको आज भी वही, आप वो लोग आज भी कमेंट करते हैं ये चीज़ कि ये मतलब मैं इतनी जो पहले जैसे स्कूल में थी, जो दस बारह साल में जैसी मैं थी, आज भी मैं वैसे ही हूँ, मतलब नो चेंजेस।
हम्म। हम्म हम्म
हाँ ठीक है, समय के साथ थोड़ी मेच्योरिटी आ गई, वो अलग मैटर है, बट जो मेरे स्टैंड लाइफ को लेके उस टाइम पे थे वो आज भी वैसे ही है।
हम्म हम्म
मतलब आपको, आप स्वयं सोचिए ना, अगर आपको कुछ चीज़ें बॉदर कर रही हैं तो वो रिंकल्स आने स्टार्ट हो जाएंगे, वो आपके आंख के नीचे गड्ढे आने स्टार्ट हो जाएंगे, आप खुद अपने आप से नफरत करना स्टार्ट कर दोगे, तो वो सारी चीज़ें आपके हेल्थ में, आपके फेस में, आपकी, आपकी बॉडी में आपको वो दिखाई देगी।
हम्म हम्म, दिखाई देगा।
मैं भगवान का जो बनाया मैं उसकी बात नहीं कर रही हूँ, भगवान ने तो जो बनाया वो तो उनका गिफ्ट है, उन्होंने दिया है, लेकिन उस आप गिफ्ट को कितनी खूबसूरती से रखते हो वो आपके ऊपर है, है ना।
हम्म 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 मेंटेन करके रखते हो।
और वो खूबसूरती से आप तब रख सकते हो जब आप उसको पॉजिटिव एनर्जी का टॉनिक दोगे, जब आप खुद खुश रहोगे, प्रसन्न रहोगे, अच्छी चीज़ों आप सोचोगे, तो इनर जो ब्यूटी आती है ना फिर वो मैटर करती है।
हम्म हम्म इसी पॉइंट से वो भी आ गया ना, फिर से वही हम लोग रिलेट कर रहे हैं कि हमारे इसमें इतने सारे त्योहार होते ही क्यों हैं?
हाँ, इसीलिए है, इसीलिए हम तो मतलब हमको खुश होना चाहिए कि हम भारतवर्ष जैसे हम देश में हम जन्म लिए मतलब मैं इस चीज़ के लिए बहुत अपने आप को लकी मानती हूँ कि मैं भारत में जन्म ली हूँ, जहाँ पे इतने सारे त्यौहार हैं।
खुश रहने के लिए कि ज़्यादा मोमेंट्स आप एंजॉय करें।
मतलब हर सप्ताह मैं अगर देखूँगी तो कोई ना कोई मेरे को त्यौहार मिलेगा ही।
अभी एक दो हो गए। अभी।
हाँ अभी गए हैं, उसके बाद एकादशी आ जाएगा, ठीक है, फिर उसके बाद कोई ना कोई जयंती आ जाएगी।
हम्म। हम्म।
और हमारी इतनी एनरिच है हमारी कल्चर आप थोड़ा सा दूर में जाओ तो अलग भाषा मिलेगा आपको, अलग संस्कृति मिलेगी, उनका अलग त्यौहार मिलेगा, लोक जो लोकल जो फ़ंक्शंस होते हैं वो और अलग मिलेंगे।
हम्म हम्म। हम्म
मैं जैसे कल आ, कल एक जगह जा रही थी तो मैं देखी रास्ते में पंडवानी हो रहा था, मैं मस्त गाड़ी रोक के मैं पंडवानी इंजॉय की, तो वो मुझे बहुत अच्छा लगा।
हम्म। हम्म।
मतलब इतनी सारी चीज़ें सराउंडिंग में हमारी जो हमको हमारे खुद को खुश रखने के लिए है, हमारे लिए है, हम क्यों उन चीज़ों को स्किप कर देते हैं?
हम्म।
आपको ज़रूरत ही नहीं है।
<laughs> नेक्स्ट क्वेश्चन है, Time management के लिए क्या करें? मतलब लोगों को समझ में नहीं आता, इतने सारे काम रहते हैं, सुबह उठो, ये करो वो करो, कोचिंग जाओ, वापस आओ। लिटरली एक स्टूडेंट उन्होंने कॉल किया था, उन्होंने बोला मैं सुबह कोचिंग जाती हूँ, फिर उसके बाद मैथ्स नहीं आता तो मैं मैथ्स का कोचिंग लगा के रखी हुई हूँ, फिर उसके बाद क्या है कि घर में आके खाना, यहाँ पे का टिफ़िन का भी इशू है तो मैं खुद ही आके बनाती हूँ, फिर वो मेरे को खुद से भी पढ़ना रहता है, तो टाइम कैसे मैनेज किया जाए?
हाँ देखिए दो टाइप के इसमें स्टूडेंट होते हैं। एक होते हैं जो आ, सिर्फ पढ़ाई कर रहे हैं, जो जॉब नहीं कर रहे हैं, और एक होते हैं जो जॉब कर रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो टाइम का इशू जो जॉब कर रहे हैं उनके साथ आता है, वो मुझे समझ भी आता है, क्योंकि उनको क्या रहता है, दस से पाँच की नौकरी रहती है, फिर पाँच, ऐसा भी नहीं है पाँच बजे के बाद वो खाली हो जाते हैं, उसके बाद भी बहुत सारे प्रेशर होते हैं, वर्कलोड होता है, कई बार उनको ज़्यादा इंगेज हो जाना पड़ता है, तो उनके साथ टाइम का इशू आता है, वो मुझे समझ में आता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन आपके पास तो कोई काम ही नहीं है, तो आप खोज खोज के क्यों काम लेके आ रहे हो? आपको टाइम का इशू नहीं होना चाहिए। चौबीस घंटा है आपके पास में, चौबीस घंटा को आप बांट लीजिए, छः छः घंटे में बांट लीजिए, उसमें छः घंटा आपका सोने का निकल गया, छः घंटा आपका जो अदर एक्टिविटीज़ है, आपके काम है, आप उसमें आपका ये सारा चीज़ इंक्लूड हो गया, कोचिंग आना जाना, अगर आप जिम करते हो जिमिंग करना, अगर आप योगा करते हो योग करना, आप ध्यान लगाते हो ध्यान लगाना, जो भी चीज़ें हैं, ठीक है, आपको जो भी पसंद है वो सारी चीज़ें आपका निकल गया।
हम्म।
अब बाकी का जो बारह घंटा बचा उसमें क्या कर रहे हैं? बारह घंटा इनफ टाइम होता है किसी भी चीज़ को करने के लिए।
हम्म।
ठीक है, आप कोचिंग जा रहे हैं तो कोचिंग में भी आप टाइम वेस्ट नहीं कर रहे हो, आप वहाँ पे भी पढ़ाई कर रहे हो। आपको ऐसा रहना चाहिए कि कोचिंग में मेरे को जो चीज़ पढ़ाया जा रहा है वो मुझे कोचिंग में ही याद हो जाए। आप अपना बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो इनका फोकस रहता है नोट्स बनाने में, आपका फोकस याद करने में होना चाहिए। आप एग्जाम में अपने नोट्स लेके नहीं जाएँगे, कितने भी अच्छे आप बनाए रहो, आपके दिमाग में जो चीज़ें हैं, आपकी अंडरस्टैंडिंग जो है, आप एग्जाम में वो लेके जाएँगे। तो अगर आप क्लास में बैठे हो, आप अपनी मैथ्स की क्लास में बैठे हो या फिर अपने जीएस की क्लास में बैठे हो, तो आपका हंड्रेड वन परसेंट आपका ये प्रयास होना चाहिए कि मेरे को जो पढ़ाया जा रहा है यहाँ पे, मेरे को यहीं पे याद हो जाए, और इसके बाद फिर मैं घर जाके फिर उसको क्वेश्चन आंसर सॉल्व करूँ।
मतलब आपका सेम चीज़ ऐसा नहीं होना चाहिए कि वो घर पे, और जो टाइम मैनेजमेंट की आप बात कर रहे हैं ना, ये यहीं पे ही दिक्कत होती है कि हम वहाँ पे तो हमारा ध्यान भटक जाता है क्लास में। क्लास में आधी चीज़ समझ आती है, आधी चीज़ समझ नहीं आती, फिर घर में आके फिर हम उसको रिविज़न करते हैं तो उसमें वो टाइम वेस्ट हुआ। वेस्ट नहीं बोलना चाहिए, इन्वेस्ट ही होता है वो चीज़, ठीक है।
हम्म हम्म।
आप जितना ज़्यादा रिविज़न करते हैं वो इन्वेस्ट ही होता है। तो आपका टाइम इन्वेस्ट हुआ, एक्स्ट्रा टाइम इन्वेस्ट हुआ आपका, जिसमें आप हो सकता है एमसीक्यू सॉल्व कर सकते थे, आप हो सकता है कुछ अदर सब्जेक्ट जो आपको नहीं आता है वो सब्जेक्ट आप पढ़ सकते थे, आप ये काम कर सकते थे। तो ये आपको थोड़ा सा देखना पड़ेगा, आपको खुद को अपने को एनालिसिस करना पड़ेगा कि मेरे जो सब्जेक्ट है उसमें मेरे को ज़्यादा टाइम देना है, जो सब्जेक्ट है उसमें कम टाइम देना है, और जो अदर एक्टिविटीज़ हैं काम काम की, तो आप देखिए थोड़ा दिन अगर आप टिफ़िन का खाओगे तो कोई इशू नहीं है, है ना, क्योंकि करियर आपका मेन करियर है ना, ठीक है, पेट नहीं है।
हम्म ये भी सेम चीज़ मैंने कही। हम्म पेट नहीं। <laughs> नेक्स्ट है डिस्ट्रैक्शन से कैसे दूर रहें तो ये तो हम लोगों ने डील कर लिया है।
हम्म।
एक बहुत ही स्पेशल कमेंट आया हुआ है A I R one Neer Nidhi Nandeha ji का।
<laughs>
जो जो कई बार ये कह चुके हैं कि आप ही के वजह से वो इंस्पायर हुए थे इंस्पिरेशन के लिए।
आ, भाई है वो मेरा छोटा भाई है।
हाँ पहले तो ये बताइए आप लोग कहाँ रहते थे? क्या ऐसा इन्फ्लुएंस हुआ?
हम लोग पड़ोसी थे, मैं और नीर हम लोग पड़ोसी हैं।
हम्म
जस्ट हमारा घर ऐसे अगल बगल है, जैसे आप और मैं बैठे हैं ऐसे ही है।
हाँ हाँ हाँ।
हमारा बचपन साथ में बीता है, छोटा भाई ही है वो मेरा, और बहुत टैलेंटेड है, बहुत वर्साटाइल पर्सनैलिटी है, बहुत पॉजिटिव व्यक्ति है, बहुत अच्छा लड़का है।
हम्म। हम्म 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 हम्म, बता दीजिए वो एरिया कहाँ रहते थे वहाँ पर के वहाँ के भाव बढ़ जाने वाले हैं कि वहीं से डिप्टी कलेक्टर निकल रहे हैं।
नूतन चौक में। नहीं, नूतन चौक में है, सेंट्रल लाइब्रेरी के <laughs> सेंट्रल लाइब्रेरी के पास घर है।
तो फिर वही बात हो गई कि वहीं पर से ही निकल रहे हैं।
हाँ वही एरिया ही है। <laughs> वो समथिंग कुछ वो वहाँ के पानी में कुछ जादू, वो जादू है।
कुछ है वहाँ हाँ कुछ वाइब्स हैं वहाँ पे हवा ही कुछ ऐसी क्योंकि वहीं पर से ही फिर निकलेंगे आगे भी।
बिल्कुल बिल्कुल हाँ। <laughs>
तो उनका क्वेश्चन है what are the special challenges faced by a female officer in state service मतलब क्या क्या आप लोग चैलेंजेस फेस करते हैं as a female officer state services में? क्योंकि कई लोग जो यहाँ पर आएँगे वो क्या देख के आए या क्या देख के ना ज्वाइन करें?
अम, अ, क्या होता है ना कि कई बार होता है कि मैं बहुत इस बात में मैं ऑफेंसिव भी हो जाती हूँ कि अधिकारी अधिकारी महिला अधिकारी और पुरुष अधिकारी, ये क्या होता है?
हम्म।
अधिकारी अधिकारी होता है। आप खुद ही मत देखिए ना कि आप महिला हैं या पुरुष हैं। कभी भी लड़का कभी ज्वाइन करता है, मान लीजिए अगर वो डिप्टी कलेक्टर बन रहा है लड़का, लड़का कभी नहीं सोचता तो उस चीज़ को, तो आप लड़की होने के बाद आप क्यों सोच रहे हैं? आप भी मत सोचिए उस चीज़ को, और आप अधिकारी के तौर पे कार्य करिए। आप अगर मान लीजिए वहाँ पे एसडीएम हैं तो एसडीएम की जो भूमिका होनी चाहिए आपको वही भूमिका निभानी है। आप वहाँ पे लड़का या लड़की नहीं है। अगर एसडीएम को अगर कोई रात को चक्का जाम हो जाता है दस बजे ग्यारह बजे तो जब वो लड़का जा सकता है तो आप भी जा सकते हो। आपको भी जाना चाहिए वहाँ पे। आपको अगर बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं, मैं मानती हूँ कि बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं कि आप उस टाइम पे आप नहीं कर पाती हैं, तो उसके लिए भी शासन ने बहुत सुविधाएँ दे के रखी हुई है कि भाई आप उस पर्टिकुलर उस टाइम पे आप जैसे आप मान लीजिए प्रेगनेंसी का दौर है, एक एग्जांपल बोल रही हूँ मैं, तो प्रेगनेंसी के दौर पे आपके पास मातृत्व अवकाश है, संतान पालन अवकाश है, उसके बाद भी अगर आप चाहें तो कुछ आप एक्सटेंशन कर सकती हैं अपनी छुट्टियाँ, तो वो एक अलग मैटर होता है।
हम्म
लेकिन being a lady officer and I am a lady officer, मुझे नहीं लगता कि ऐसा कोई भी काम है जो मैं नहीं कर सकती। कोई भी चैलेंजेस ऐसे नहीं है जो मैं फेस नहीं कर सकती। हाँ, बस ये है कि आप अपने दिमाग में मत रखिए कि आप लेडी ऑफिसर हैं, है ना।
हम्म, बहुत सही।
आप अपने दिमाग में बस ये रखिए, अगर आप एसडीएम हैं तो आप एसडीएम हैं, आप अगर आयुक्त हैं तो आप आयुक्त हैं, अगर आप तहसीलदार हैं तो आप तहसीलदार हैं, अगर आप जनपद सीईओ तो आप जनपद सीईओ हैं, अगर आप डीएसपी हैं तो डीएसपी हैं, अगर आप समाज कल्याण अधिकारी हैं तो आप समाज कल्याण अधिकारी हैं।
ये जस्ट वैसे ही हो गया ना कि ये जेंट्स परफ्यूम है, ये विमेंस परफ्यूम है, खुशबू तो खुशबू है।
हाँ। खुशबू है, चाहे कोई सी भी रहे। <laughs> तो इसमें कम से कम आप अगर ये चीज़ भेदभाव अगर आपके दिमाग में नहीं रहेगा ना तो बहुत सारी समस्याओं का समाधान हो जाएगा। और हमारा स्टेट बहुत अच्छा स्टेट है, बहुत खूबसूरत स्टेट है, आपको कभी बीइंग अ लेडी ऑफिसर आपको प्रॉब्लम नहीं होगी।
हम्म।
और यही तो चैलेंज है, अगर कहीं प्रॉब्लम हो रही है तो सुधारना भी हमारा काम है।
हम्म बहुत सही।
हम्म।
नेक्स्ट क्वेश्चन है नीर सर का ही है।
हम्म।
What problems do they face if their husbands are also in service? अगर कोई एक लेडी है जो ऑलरेडी सर्विस में है, जैसे आप हैं डिप्टी कलेक्टर, तो अगर उनके हस्बैंड भी सर्विस में हैं किसी पोजीशन पे, तो दोनों कैसे मैनेज करना चाहिए, कैसे एक लाइफ को मैनेज किया जाता है?
जी। हम्म। हम्म। देखिए, प्रोफेशनल लाइफ में तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी आपकी। हाँ, ये हो सकता है पर्सनल लाइफ में पोस्टिंग हो सकता है साथ ना हो, और इसके अलावा मुझे नहीं लगता इसके अलावा और कोई प्रॉब्लम आएगी।
हम्म।
तो पोस्टिंग अगर अलग अलग भी है तो फाइव डेज ही है, बाकी तो आपका दो दिन तो छुट्टियां ही होती है।
हम्म।
और अगर वो नहीं आ पा रहे हैं तो आप चले जाएं, आप नहीं आ पा रहे हैं तो वो आ जाएं। और हमारा छत्तीसगढ़ इतना बड़ा भी नहीं है कि जिसको हम लोग कवर ना कर सकें।
हम्म
मतलब अगर मान लीजिए कि कुछ ऐसी सिचुएशन बनती है जिसमें वो अगर आपको उनको काम आ गया, आप नहीं जा पा, वो नहीं आ पा रहे तो आप चले जाइए।
हम्म।
बाकी ऐसा कोई भी प्रॉब्लम नहीं रहती। प्रोफेशनल लाइफ तो इवन आपका बेटर हो जाता है क्योंकि आपको एक साथ में मिल जाता है जो सेम प्रॉब्लम फेस कर रहा होगा या फिर सेम सिचुएशन से गुजर रहे होंगे, सेम सारी चीज़ें आप चूँकि आप दोनों सेम फील्ड में हैं तो सेम सारी चीज़ें हो रही होंगी, तो आपको एक बल्कि साथ मिल जाता है, वो सपोर्ट होता है।
तो ये चीज़ अच्छी है।
ये बहुत इम्पोर्टेंट नेक्स्ट क्वेश्चन है अच्छे अच्छे क्वेश्चन आए हैं आपके लिए कि प्रीलिम्स जैसे परीक्षाओं तथा मेंस की परीक्षाओं की तैयारियों में क्या डिफरेंस रखना चाहिए?
हम्म। जी।
क्या डिफरेंस रहता है?
एक्चुअली में प्रीलिम्स जो होता है वो ऑब्जेक्टिव होता है और मेंस जो होता है वो सब्जेक्टिव होता है। मीन्स आपको uh, लिखने की प्रैक्टिस आपकी बहुत अच्छी होनी चाहिए।
हम्म
आपको गागर में सागर भरना है मेंस में।
हम्म
मेंस में आपको एक पर्टिकुलर एक टाइम लिमिट है आपके पास में, एक आपके शब्द आपकी सीमा है और उस शब्द सीमा में, उस पर्टिकुलर टाइम लिमिट में आपको आप जो भी उन्होंने क्वेश्चन क्लिक किया है आपको उसका अच्छे से और बेहतर से बेहतर आंसर आपको देना है। मेंस में ये होता है। जबकि ऑब्जेक्टिव पैटर्न में ये होता है प्रीलिम्स में कि उन्होंने क्वेश्चन पूछा है, उसका स्ट्रेट फॉरवर्ड एक आंसर होता है और आपको आंसर टिक लगाना है और आपको आगे बढ़ना है। दोनों में ये अंतर है कि सब्जेक्ट्स तो दोनों में सेम है, बहुत सारे 80 परसेंट सब्जेक्ट तो दोनों में सेम है, eighty to seventy seventy to eighty percent subjects. तो जब आप पढ़ाई कर रहे हो तो आप उसको कोर में जाके पढ़ाई करिए। जैसे हिस्ट्री दोनों में सेम है तो आप हिस्ट्री को अच्छे से पढ़िए, कोर में जाके पढ़िए, आपको उसका अच्छा नॉलेज होना चाहिए, ज्योग्राफी अच्छा होना चाहिए, आपकी लैंग्वेज की अच्छी नॉलेज होनी चाहिए, ताकि वो आपको अगर ऑब्जेक्टिव पूछ रहा है तो आपके ऑब्जेक्टिव भी आप सॉल्व कर सकें और अगर आपको सब्जेक्टिव पूछ रहा है तो आपका आंसर राइटिंग भी बहुत अच्छा हो सके। कुछ सब्जेक्ट ऐसे हैं जो सिर्फ आप मेंस में पढ़ते हो, जो आप इंटरव्यू में नहीं पढ़, सॉरी आप प्रीलिम्स में जो नहीं पढ़ते हो आप, तो उन सब्जेक्ट्स की तैयारी आप बाद में भी कर सकते हो। मतलब आपको प्रीलिम्स और मेंस के बीच में जो दो तीन महीने की तैयारी होती है, आप तैयारी पहले भी कर सकते हो, लेकिन उस दौरान भी वो बीच के कुछ सब्जेक्ट्स हैं अगर, तो उसकी भी तैयारी आप कर सकते हो। हाँ, ये चीज़ है दोनों के आप चूँकि एग्ज़ाम का दोनों का पैटर्न अलग अलग है, तो इसके लिए आप ओ एम आर शीट आजकल तो मार्केट में अवेलेबल है, बहुत सारे डमी ओ एम आर शीट्स आते हैं, बहुत सारे क्वेश्चन आंसर के प्रैक्टिसेस शीट आती है, आप उसको लीजिए, आप उसको सॉल्व करिए, आप टेस्ट सीरीज ज्वाइन करिए, आप टेस्ट सीरीज सॉल्व करिए।
हम्म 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 हम्म
इसलिए टेस्ट सीरीज सॉल्व करिए ताकि अगर आपको कुछ प्रॉब्लम्स आप फेस कर रहे हो तो आप उस टेस्ट सीरीज को दिला के ही आप आपको समझ में आ जाए। वो डायरेक्ट गलती अगर आप एग्जाम में करोगे तो वो ज़्यादा नुकसानदेह है। और अगर वहाँ पे आप जब टेस्ट दिला रहे होते हैं तो अपनी गलतियाँ आपको पता चलती है, फिर वो गलतियाँ आप सीखते हो, आप सुधारते हो, निगेटिव मार्किंग आपकी कम होती है, तो वो आपको बेहतर रिजल्ट देता है। तो टेस्ट सीरीज बिल्कुल ज्वाइन करिए। आप मेंस आंसर राइटिंग कर रहे हैं तो मेंस का भी एक पूरा शीट आता है, जिसमें जो हमारा मेंस का जो मेन एग्जाम होता है उसका जो शीट आता है वैसे डुप्लीकेट एक शीट आती है, मार्केट में अवेलेबल है बहुत सारी, तो आप उस शीट में आप आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करिए।
हम्म
आप डमी क्वेश्चंस निकाल लीजिए, आप हो सकता है किसी टेस्ट सीरीज के क्वेश्चन निकाल लीजिए, आप किसी अदर जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है आप वो निकाल लीजिए और उसको करने के बाद में आप उसके आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस करिए।
तो आपको ये दो चीज़ आपको करनी चाहिए।
ये इम्पोर्टेंट पार्ट है।
हम्म।
क्या ना उसी में एक एक्सटेंशन था। पढ़ने के तरीके और प्रैक्टिस में कोई डिफरेंस रहता है? क्योंकि प्रीलिम्स और मेंस में लगभग सिलेबस सेम रहता है पर वही अप्रोच क्या रहना चाहिए दोनों एग्जाम्स के लिए?
आपको अप्रोच तो आपको वो पर्टिकुलर उस सब्जेक्ट को आपको समझने का होना चाहिए।
हम्म।
जैसे आप लैंग्वेज पढ़ रहे हो तो लैंग्वेज को आप कहावत पढ़ रहे हो, कहावत और मुहावरे पढ़ रहे हो तो आप कहावत और मुहावरे का अंतर आपको पता होना चाहिए कि हम नहीं जानते इस चीज़ को, बहुत सारे लोग नहीं जानते कहावत क्या होता है, मुहावरे क्या होता है।
हम्म। हम्म।
आपको वो चीज़ आपको आनी चाहिए, चाहे आप प्रीलिम्स में जा रहे हो चाहे मेंस में जा रहे हो। प्रीलिम्स में भी सेम क्वेश्चन आ सकता है और मेंस में भी आ सकता है। हाँ, दोनों में अंतर ये होगा कि उसमें ऑब्जेक्टिव आएगा, इसमें सब्जेक्टिव आएगा। तो आपको पर्टिकुलर उस सब्जेक्ट का आपको नॉलेज होना चाहिए, ये आपको मेन, ये सबसे मेन काम है उसमें।
ओके ओके नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डिप्टी कलेक्टर बनने के पहले आपकी लाइफ कैसी थी?
हम्म।
मतलब कॉन्फिडेंस कैसा था आपका? सेम था कि आप थोड़े लो रहते थे?
<laughs> मैं डिप्टी कलेक्टर बनने से पहले बल्कि मेरा कॉन्फिडेंस ज़्यादा हाई रहता था।
अरे।
<laughs> फिर जैसे जैसे फिर बड़े होते गए, मैच्योर होते गए, फिर वो चीज़ फिर नॉर्मलाइज होता गया, फिर फिर समझ में आया कि ओके बाकी चीज़ें की जैसे फिर नॉर्मल, वो फिर लाइफ आपको एक्सपीरियंस देती है, फिर सिखा देती है, फिर बहुत सारे अनुभव होते हैं तो वो सारी चीज़ें फिर सिखा देती हैं।
आई थिंक ये क्वेश्चन ना इसलिए आया है क्योंकि आई थिंक कुछ लोगों का कॉन्फिडेंस थोड़ा लो रहता है, लोगों से उतना अच्छे से बात नहीं कर पाते, ऐसे उन लोगों को क्या सजेस्ट करेंगे कि कैसे इस चीज़ को बढ़ाना चाहिए या फिर पोस्ट में जॉब पाने के बाद आपका कॉन्फिडेंस लेवल इंक्रीज हो जाता है?
नहीं, आपको देखिए क्या रहता है कि आ, आप जिस पोस्ट में आ रहे हैं, मैं अगर आप डिप्टी कलेक्टर आ रहे हैं तब तो आपको लोगों से मिलना पड़ेगा, लोगों से बात करनी पड़ेगी। आप वहाँ पे ये नहीं बोल सकते कि भाई मैं अंतर्मुखी हूँ तो फिर मैं मैं नहीं डील कर सकता, या फिर मैं तो स्टेज फियर है मेरे को, मैं नहीं कर पाऊँगा, या फिर आ, मुझे लोगों से डर लगता है तो कहीं लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन बन रही है तो मैं नहीं जा पाऊँगा।
हाँ इंट्रोवर्ट टाइप का नहीं होता। हाँ हाँ हाँ।
फिर आपके पास में वो एक्सक्यूज़ नहीं रहेगा, है ना। इसीलिए मैं फिर से उसमें आ रही हूँ, अपने टॉपिक में वापस आ रही हूँ, रीजनिंग में। रीजनिंग में जो कम्युनिकेशन स्किल है वो इसीलिए पढ़ाया जाता है। आपको कम्युनिकेशन स्किल आनी चाहिए, आपको आना चाहिए कि आप अपनी बात को किसी को बता रहे हो, किसी को समझा रहे हो, तो वो व्यक्ति उसी अर्थ में उस बात को समझ रहे हैं कि नहीं, पता होना चाहिए। आपको समझाने का तरीका आना चाहिए, डिसीजन मेकिंग आनी चाहिए। ये सब चीज़ें आपको जॉब में आप जैसे जैसे आप आगे बढ़ते जाते हो, सिचुएशनल भी होती है बहुत सारी चीज़ें, वो आप सीखते जाते हो।
हम्म।
लेकिन आपको अगर आप ये चीज़ नहीं आएगा तो फिर आप अच्छे अधिकारी नहीं बन पाओगे। तो अगर कोई इस तरीके की चीज़ें हैं, आपको लगती कमी है, तो उसमें सुधार करिए, उस पर आप वर्क करिए, उस संबंध में आप वीडियोस देखिए। हम तो अब यूट्यूब में बहुत सारी वीडियोस अवेलेबल रहती हैं, उस संबंध में वीडियोस देखिए, उसको अपनी पर्सनैलिटी को एनरिच करिए। जिस दिन आपके अंदर ज्ञान, देखिए सबसे कॉन्फिडेंस का जो मेन स्रोत है, जो कॉन्फिडेंस का जड़ है, वो ज्ञान होता है।
अगर आपके पास में ज्ञान है तो आपके पास में कॉन्फिडेंस रहता है। अगर ज्ञान नहीं रहेगा तो कॉन्फिडेंस अगर होगा भी तो वो थोड़ी देर के लिए होगा, मीन्स वो दिखावा होगा, पाँच मिनट बाद फिर आप फुस हो जाओगे। लेकिन ज्ञान रहेगा तो फिर वो जो कॉन्फिडेंस रहेगा वो फिर आपका सतत चलता रहेगा। तो जब आपके पास में ज्ञान होगा वो ऑटोमेटिक आपके पास में कॉन्फिडेंस आ जाएगा। आप अपने ज्ञान पे वर्क करिए, आप अपने नॉलेज को एनरिच करिए, ज़्यादा से ज़्यादा नॉलेज गेन करिए, हर प्रकार की नॉलेज गेन करिए, हर सब्जेक्ट में नॉलेज गेन करिए, जिस चीज़ में आप काम कर रहे हो उस पर नॉलेज गेन करिए। अगर आप किसी जॉब में आप जा रहे हैं तो उस जॉब से संबंधित बुक्स होती हैं बहुत सारी। जैसे आप मान लीजिए रेवेन्यू में जाओगे तो आपकी भू राजस्व संहिता होती है, है ना। तो आप जब उनको जानोगे, उनकी चीज़ों को जानोगे, तब आपका ज्ञान आपका बढ़ेगा, तो कॉन्फिडेंस अपने आप आता है। फिर जब आप लॉ में जाओगे, सीआरपीसी जानोगे, तो वो आपको सारी चीज़ें पता होगी, आपको पता होगा कि मुझे कौन सा लॉ कहाँ पे यूज़ करना है, कौन सा लॉ किस चीज़ के लिए है, तो वो कॉन्फिडेंस आएगा, ऑटोमेटिक कॉन्फिडेंस आएगा फिर। तो आपके ज्ञान पे आपको वर्क करना चाहिए।
पर ये इम्पोर्टेंट बात है, अगर आपको ये लग रहा है ना कि आप डिप्टी कलेक्टर बन जाने के बाद या CGPSC क्रैक करने के बाद पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आई थिंक ये गलत है।
नहीं नहीं, ये गलत है, ये हंड्रेड एंड वन परसेंट गलत है। आप यकीन मानिए, आप आज जितना पढ़ रहे हैं उसका कहीं गुना आप जब पोस्ट ले लेंगे, सिर्फ डिप्टी कलेक्टर की बात नहीं कर रही हूँ मैं, आप समाज कल्याण का भी पोस्ट लेंगे, आप अकाउंट ऑफिसर का भी पोस्ट लेंगे, तो उसमें आपको ज़्यादा पढ़ना पड़ेगा। और उसमें पढ़ने के बाद में आपको वो तो सारी लॉ की पुस्तक रहती है, आपका पूरा काम आपको तो फाइलों में करना है। आपको फाइलों में आपके जो काम, आपके जो शब्द हैं, आपको वही चीज़ समझ में नहीं आएगा तो फिर आप आगे क्या काम कर पाएंगे?
हम्म।
कुछ नहीं कर पाएंगे आप। आपको वो उन शब्दों को समझने के लिए भी जानकारी होनी चाहिए। और जानकारी कब होगी? जब आप उन पुस्तकों को पढ़ोगे, वो नॉलेज गेन करोगे। तो आप ये मत सोचिए कि <laughs> सिर्फ अब ये पढ़ाई लिखाई हमारी यहीं तक है, नहीं है, इसके बाद हमारी असली पढ़ाई लिखाई चालू होती है। और हमारा पूरा जो लाइफ है वो लिखने पढ़ने का ही तो है, मतलब फाइलों में लिखना है और उन फाइलों को पढ़ना है। अगर हमारा कोई उच्च अधिकारी का अगर हमारे फाइल आ रहा है तो उनको फाइल को पढ़ना और समझना और उसी अर्थों में समझना है जिस अर्थों में लिखा हुआ है, नहीं तो हम दूसरे अर्थों में समझ गए तो अर्थ का अनर्थ हो जाएगा, फिर फिर कहीं दूसरे किसी दूसरे हितग्राही का काम किसी दूसरे हितग्राही के पास चला जाएगा, है ना।
सही बात है।
तो इसलिए आपको पढ़ने लिखने की समझ आपको बाद में भी आपके काम आएगी। इसीलिए आप जितना अभी आ, अगर आप सोच रहे होंगे कि आ, सिर्फ यही है मेरी लाइफ और यहीं तक बस है, तो ऐसा नहीं है, ये पूरी लाइफ लॉन्ग आपको काम आएगा। हम्म।
बहुत नेक्स्ट क्वेश्चन है कंसिस्टेंसी ब्रेक होने के बाद कैसे पढ़ाई करनी चाहिए? मतलब कुछ कर रहे हैं आप?
बस पढ़ाई करिए, बात ज़्यादा मत सोचिए,
<laughs> स्ट्रेट फॉरवर्ड, जब टूटा है समझ में आ गया वापस पढ़ने लग जाओ।
बस। <laughs> बस वापस पढ़ो, बस बैठो पढ़ो, मत सोचो ज़्यादा कुछ। Over thinking is not good, Problem है ओवर थिंकिंग, है ना।
hmm,
तो इसलिए अपने दिमाग को स्ट्रेट लाइन पे रखो, मत सोचने दो उसको, स्कोप ही मत दो आप सोचने का, बस कर्म करो ओनली।
हम्म, कर्म करो, हम्म।
<laughs> एक ही चीज़ है लाइफ में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, CGPSC mains answer writing की इफेक्टिव प्रैक्टिस के लिए कोई इंपॉर्टेंट टिप्स है? मतलब क्योंकि अब, अ, नेक्स्ट मेंस ही होने वाला है, लोग तैयारी कर रहे हैं, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट टिप रहेगा कि कुछ आपके तरफ से।
हाँ। <laughs> हाँ, इसमें क्या है, आपको बहुत सारी चीज़ों को थोड़ा सा समझना पड़ेगा ये, क्योंकि डीप कन्वर्सेशन का टॉपिक हो गया है। क्योंकि आपको मेंस आंसर राइटिंग करनी है, जैसे मैंने पहले ही बोला आपको गागर में सागर बनना है, तो वो कब होगा?
हम्म, हम्म,
जब आप वो शब्दों को जानेंगे, भाषाई ज्ञान होगा आपको।
हम्म, हम्म,
भाषाई ज्ञान आपका दोनों में, इंग्लिश में भी हिंदी में। अगर आप इंग्लिश में कर रहे हैं तो इंग्लिश, हिंदी में कर रहे हैं तो हिंदी।
हम्म, हम्म, हम्म।
कई शब्द ऐसे होंगे जो हम बोलते हैं ना अनेक शब्दों के एक शब्द।
हम्म, हम्म,
आप हो सकता है कि एक लाइन लिखोगे और वो एक शब्द लिखोगे, दोनों का अर्थ सेम आता है।
हम्म, हम्म,
तो आपको भाषाई ज्ञान आपका अच्छा होना चाहिए, आपको उस पर काम करना पड़ेगा।
हम्म,
अब वो काम करने के लिए आपको अलग से कोई नोट्स या अलग से बुक की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
हम्म।
आप जब, जब जो भी पुस्तक पढ़ रहे होंगे, जो भी रेफरेंस पुस्तक पढ़ रहे होंगे, उसमें ऑलरेडी वो रहता है।
हम्म।
आपको वो शब्दों को पकड़ना पड़ेगा, है ना। जैसे हम बोलते हैं बंदर बाट, हम बंदर बाट बोल दिए मतलब वो समझ में आ गया, वो भ्रष्टाचार के एक रूप की बात हो रही है।
हम्म।
और आप जब भाषाई ज्ञान आपका और अच्छा प्रशासनिक तब होगा जब आप न्यूज़पेपर के एडिटोरियल्स को पढ़ेंगे, अच्छी पत्रिकाओं को पढ़ेंगे, राज्यसभा लोकसभा जैसे न्यूज़ जो आते हैं उसके डिबेट्स जो आते हैं आप उसको देखोगे, अच्छे डिबेट्स को देखोगे, तो उसमें जो स्कॉलर्स आते हैं, उसमें जो विषय विशेषज्ञ आते हैं, उनमें जो उनके जो दृष्टिकोण होते हैं वो पूरी उनकी लाइफ का निचोड़ होता है। उस सब्जेक्ट पे वो लाइफ में काम कर रहे होते हैं और वो निचोड़ लाके वो आपको उस डिबेट्स में आपको देते हैं। तो जब आप उनको देखोगे वो आधे घंटे की डिबेट में आपको पूरा सारा चीज़ आपके पास में आ गया, तो सबसे अच्छा चीज़ हुआ ना ये। तो आप ये मत सोचिए कि मेंस में सिर्फ मेरे को लिखना है, आपको यहाँ से आपका जो दृष्टिकोण है आपको बढ़ाना पड़ेगा, ठीक है। तो सबसे पहले तो आप अपना भाषाई ज्ञान पे आप काम करिए।
हम्म।
आप ऐसी जो सोर्सेज मैंने बताया, आप उन सोर्सेज को आप थोड़ा टच में जाइए आप उनके। दूसरा, आपको उस सब्जेक्ट का डीप नॉलेज होना चाहिए। जैसे आपका अगर मान लीजिए क्वेश्चन आ रहा है प्रत्यक्ष कर और अप्रत्यक्ष कर का उदाहरण दीजिए, या फिर प्रत्यक्ष कर और अप्रत्यक्ष कर के बारे में बताइए।
हम्म।
पांच लोग हैं, पांच लोगों ने पांच आंसर लिखा, एक आंसर, एक के आंसर में एक नंबर मिला, एक को दो नंबर मिला, एक को तीन नंबर मिला। तो ये अंतर क्यों है? ये अंतर इसलिए है कि एक ने सिर्फ लिख दिया प्रत्यक्ष कर अप्रत्यक्ष कर क्या है, एक ने ये लिखा प्रत्यक्ष कर अप्रत्यक्ष कर क्या है और उसको उदाहरण दे दिया।
हम्म।
एक ने ये लिखा प्रत्यक्ष कर और अप्रत्यक्ष कर क्या है, वर्तमान में उसकी स्थिति क्या है और वर्तमान का उदाहरण दिया।
हम्म।
अब आप बताइए, आप चेकर हो तो आप किसको नंबर दोगे?
हम्म।
तो वो जो एक, जिसको एक नंबर मिला है वो बच्चा भी क्या बोलेगा कि यार मैंने तो बहुत अच्छा आंसर राइटिंग करके नहीं किया आपने, है ना।
हम्म हम्म हम्म
जो तीसरे तीसरे वाले ने जो लिखा है उसको अच्छा आंसर राइटिंग बोलते हैं। और ये कब आएगा? जब आप वर्तमान में आप करेंट नॉलेज आपको रहेगा, करंट अफेयर्स की जानकारी रहेगी, तो आप करंट से जुड़िए, अपडेट रहिए, अपने आंसर को एनरिच करिए। और ये आपको कोई नहीं सिखाएगा, ये आपको स्वयं से करना पड़ेगा। आप निबंध भी लिख रहे हैं तो जो करंट स्टेटस पे लिखोगे उसमें आपको ज़्यादा नंबर मिलेंगे। आप अगर मान लीजिए हिस्ट्री के बारे में अगर कुछ लिख रहे हैं अगर आप, है ना, तो हिस्ट्री में भी आप उन तथ्यों को अगर आप लिख रहे हो जो बाकी स्टूडेंट्स भी लिख रहे हैं तो आपको मार्क्स नहीं मिलेगा उसमें, है ना। तो आपको जब तक आप डीप स्टडी नहीं करोगे आप अच्छा आंसर राइटिंग नहीं कर पाओगे। अच्छे आंसर राइटिंग के लिए आपको ये चीज़ें आपको आनी चाहिए। अच्छा रेफरेंस बुक पढ़िए जिसके तथ्य अच्छे हों, नॉलेज अच्छे हों उसमें। आप उसमें जैसे आप आंसर राइटिंग कर रहे हो तो अभी एक बात हुई, जैसे पेन की बात हुई, वो आपका पास में आपका ग्रिप होना चाहिए।
हम्म।
आप थोड़ा सिटिंग हैबिट अपना बढ़ाइए।
हम्म।
तीन, चूँकि हमारा जो मेंस का एग्ज़ाम होता है वो क्या होता है, तीन घंटा होता है, मॉर्निंग में होता है, फिर बीच में गैप होता है, फिर से तीन घंटा होता है, फिर उसके सेकंड डे फिर से एग्जाम होता है, तीन घंटा, फिर गैप, फिर से तीन घंटा, ऐसे करके तीन चार दिन तक के कंटिन्यू रहता है।
हम्म हम्म हम्म
आपको पूरा वो चार दिन तक के आपको आपका मेंटल स्टेबल आपको रहना है। तो वो कैसे रहेगा जब आप उसकी प्रैक्टिस पूर्व में करके रखोगे। एग्ज़ाम से पहले आपको अपने आप को उस उस टाइम पे, पर्टिकुलर टाइम पे, जैसे नौ से बारह अगर एग्ज़ाम है तो आप नौ से बारह आप बैठो, वो मेंस की एक शीट लेके बैठो, कोई भी एक रैंडम टेस्ट पेपर उठा लो और उसको आप आंसर करो, आप प्रैक्टिस करो जैसे आप मेंस का पेपर दिला रहे हो। और ऐसे करके अपने आप को जब आप मोल्ड करोगे तो आप खुद देखोगे जिससे टाइम मैनेजमेंट की प्रॉब्लम आती है आपके पास में। जैसे मान लीजिए वहाँ पे बारह क्वेश्चन है, आप स्वयं में आप डिवाइड कर दीजिए कि मैं बारह क्वेश्चन आएंगे मेरे पास, वो तो पूरा पैटर्न एक फिक्स है हमारा, तो मैं इतने नंबर वाले क्वेश्चन को इतने देर में बना लूँगा, इतने वाले को इतने देर में बना लूँगी, इतने वाले को इतने देर में बना लूँगी। जैसे मैं एक अपना एग्जांपल लूँ तो मेरे टाइम पे चालीस नंबर का एक क्वेश्चन आता था जिसको मैं एक घंटे में बना लूँगी। मैंने अपने आप को वो टाइम डिवाइड किया था अपने लिए।
हम्म
बीस नंबर के क्वेश्चन आते थे उसको मैं आधे आधे घंटे में बना लूँगी, जो दस नंबर के क्वेश्चन आते थे उसको मैं पंद्रह पंद्रह मिनट में बनाऊंगी।
इस टाइप से मैंने डिवाइड किया हुआ था। तो मेरे से कोई क्वेश्चन नहीं छूटते थे। और मैं एग्ज़ाम जैसे मेरा जो समय होता था, वो भी प्रॉपर मैनेज हो जाता था। मेरी आंसर राइटिंग भी मैनेज हो जाती थी। एक मेरे पास खुद का एक टारगेट होता था कि मुझे ये वाले क्वेश्चन को इतना जल्दी कंप्लीट करना है। और आप यकीन नहीं मानेंगे, जब मैंने वो प्रैक्टिस करनी चालू की, मैं घर की बात बता रही हूँ, अपने घर में प्रैक्टिस करनी चालू की तो जो चालीस नंबर के लिए मैंने एक घंटा दिया था, वो मैं पैंतालीस मिनट में कवर कर ली। जो आधे घंटे दिया था मैंने, वो भी मैं बीस मिनट में कवर कर ली। तो ये आपको, ये टाइम मैनेजमेंट आपको जो एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ़ व्यू से ये आपको करना पड़ेगा, आना चाहिए ये चीज़। और जितना ज़्यादा आप आंसर राइटिंग करोगे उतना ज़्यादा आपकी प्रैक्टिस अच्छी होगी। आंसर राइटिंग का ये अर्थ कतई नहीं होता कि नोट्स बनाना। बहुत सारे स्टूडेंट्स लोग ये चीज़ को थोड़ा समझ नहीं पाते, उनको लगता है कि नोट्स बनाना हमारे आंसर राइटिंग है, ऐसा नहीं होता है।
हम्म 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 हम्म
नोट्स बनाना एक अलग, मतलब नोट्स ऐसा है कि आप उस नोट से देख के आप पढ़ाई करोगे, वो होता है। आंसर राइटिंग वो नहीं होता। आंसर राइटिंग के लिए आप वो प्रॉपर एक शीट लीजिए, जो पैटर्न की शीट है हमारी C G P S C mains exam pattern की, और उसमें आप प्रैक्टिस करिए और क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करिए। दो नंबर के क्वेश्चन सॉल्व करिए, दस नंबर के क्वेश्चन सॉल्व करिए, आप उसको सॉल्व करिए। और वहाँ पे फिर आप जब देखेंगे, तीन चार आप टेस्ट सीरीज दिलाइए, और जब उसके बाद में जब पांचवा टेस्ट सीरीज दिलाओगे तो आप खुद आपको महसूस होगा कि मैं पहले वाले टेस्ट सीरीज में क्या गलती किया था। बहुत सारे बच्चे क्या होते हैं कि टेस्ट सीरीज नहीं दिलाते, डायरेक्ट जाके एग्जाम में बैठते हैं और वहाँ पे गलती करते हैं।
हम्म,
तो उससे अच्छा है कि आप टेस्ट पहले दिलाइए, अपनी गलतियों को प्रॉपर जान लीजिए क्या गलतियाँ हो रही है, उसको सुधारिए और फिर फाइनल एग्जाम दीजिए, है ना। तो आपको अपना शब्द में भाषाई ज्ञान आपको बढ़ाना पड़ेगा,
ये बहुत ज़रूरी है।
बहुत ज़रूरी है।
वैसे चीज़ों को कांटेक्ट में आने लगते तो ऑटोमेटिकली इंक्रीज होने लगे। जैसे महाभारत बहुत दिन तक देखो तो वो वर्ड आने लगते ना, भस्म कर दूँगा।
हाँ। हाँ हाँ। <laughs> बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो आई थिंक वो बुक्स जब आप यूज करते रहते हो फ्रीक्वेंट, तो वो वर्ड्स आपके आंसर राइटिंग में भी दिखने लगते हैं।
रहता ही है। हाँ। और वो आप फोर्सफुली नहीं लाते हो, आपका माइंड वो आ, आ ले आता है, वो वो आपके आंसर राइटिंग में वो चीज़ आ जाती है, आपको खुद महसूस होगा।
हम्म। हम्म।
इसीलिए मैं बोल रही हूँ कि आप एडिटोरियल्स पढ़िए, आप जो डिबेट्स हैं राज्यसभा लोकसभा के डिबेट्स हैं, आप वो उसको देखिए, उसमें आप खुद महसूस करेंगे, आप खुद।
हम्म। सही बात है। वो पेपर में आग लगा दूँगा, सीधे पेपर से भस्म कर दूँगा पेपर।
<laughs> बिल्कुल हाँ।
वो हम्म।
अच्छी मैगजीन्स पढ़िए, प्रतियोगिता दर्पण में भी बहुत सारे लेख आते हैं उसमें, वो पढ़िए आप, वो ज़रूरी है।
वो फिर आप ऐड कर सकते हैं अपने राइटिंग में।
बिल्कुल। हम्म।
एक अ, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आया मेरे दिमाग में। मैं अभी रिसेंटली एक कोर्ट विजिट किया था, महासमुंद के कोर्ट में गया हुआ था, तो वहाँ पर ना मैंने देखा कि चीज़ें जो थी प्योर हिंदी में चल रही थी, ठीक है। अब ये क्वेश्चन इसलिए है क्योंकि बहुत सारे जो है इंग्लिश मीडियम के जो स्टूडेंट्स आते हैं उनके लिए कैसे लाइफ होने वाली है, क्योंकि हम लोग जो नॉर्मली, मैंने जो ऑब्जर्व किया, आप मुझे बताइएगा, करेक्ट करिएगा, कि छत्तीसगढ़ में चीज़ें जो चलती है वो वाइट हिंदी चलती है एकदम, मतलब प्योर हिंदी चलती है। तो इंग्लिश मीडियम वाले इस चीज़ से कैसे डील करें? बहुत ही डिफरेंट क्वेश्चन है पर बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
आ, आप तो हिंदी बोल रहे हैं, मैं तो छत्तीसगढ़ी भी इंक्लूड करूँगी। और आप बस्तर तरफ जाएंगे तो वहाँ पे अलग लैंग्वेज है, आप सरगुजा जाएंगे तो वहाँ पे अलग लैंग्वेज है।
हम्म हम्म
और आपका मेन काम कोर्ट में नहीं है, मेन काम तो आपका फील्ड में है।
हम्म हम्म हम्म
फील्ड में आप उन, आप उन लोगों से बात कर रहे हो।
हम्म
अगर आपको छत्तीसगढ़ी नहीं आती तो फिर आप ना आप उनको प्रॉपर कम्युनिकेट कर पा रहे हो, ना उनकी बात समझ पा रहे हो, ना वो आपको समझ पा रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म।
तो आपको हिंदी नहीं, आपको छत्तीसगढ़ी भी आनी चाहिए।
तो कैसे डील किया जाए मतलब इस चीज़ से कि जो लोग ये सोच के आ रहे हैं कि इंग्लिश मीडियम में तो कर लिए हम, सब पेपर इंग्लिश में दिला दिए, इंटरव्यू इंग्लिश में दिला दिए, हर चीज़ talk in English, walk in English सब कर लिए, पर जब इंट्रैक्शन की बात आई या डिसीजन में बात आई या वो जो लिख के आए हैं और फिर आपको भी उसी भाषा में लिख के देना है, तो ये तो बहुत बड़ा चैलेंज हो जाएगा।
हाँ, सीखिए। हम्म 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 हम्म। मैंने बोला ना कि आप भी, आप जो अभी पढ़ पढ़ाई लिखाई अभी जो कर रहे हैं, इसके बाद फिर असली पढ़ाई लिखाई चालू होगी। वो यही है, वो आपको ये सब चीज़ें सीखनी पड़ेंगी, आपको ये चीज़ें जानना पड़ेगा, ये शब्दों को जानना पड़ेगा। अगर आपको छत्तीसगढ़ी नहीं आती तो आपको आना चाहिए। आपको नहीं, आपका, आपके पास में जो आएगा गांव वाला, आप उस, वो इंग्लिश में थोड़ी ना आपसे बात करेगा, नहीं करेगा, वो तो छत्तीसगढ़ी में बात करेगा।
हम्म हम्म हम्म, हम्म।
तो आपको छत्तीसगढ़ी भी आनी चाहिए।
अब मुझे समझ में आया मैम कि ना इसका इतना डिफिकल्ट प्रोसेस क्यों बनाया जाता है।
हम्म।
यू एज एन ऑफिसर आपके लिए ये चाहिए कि आप चीज़ों से अडेप्ट हो पाएँ और वो ढूंढते हैं सिविल सर्विसेज एस्पिरेंट में।
हाँ। हम्म। हाँ, वो आपका एक फ्रेम नहीं है, ढांचा नहीं है कि जो उसमें आप डाल दिया और आप ढल गए,
और आप सिविल एस्पिरेंट निकले बाहर कि हाँ अब मैं एकदम प्रॉपर सूट बूट और एक ऑफिसर बन गया हूँ।
निकल गए। हाँ हाँ, ऐसा नहीं है। आपको सिचुएशन के अनुसार में सूट भी पहनना पड़ेगा, आपको सिचुएशन के आधार आधार पे अलग परिधान भी लेना पड़ेगा। आपके पास में कोई पर्टिकुलर सिचुएशन नहीं है। हो सकता है मैं आपसे अभी बात कर रही हूँ, हो सकता है कि कुछ इमरजेंसी आ गई तो मुझे अभी जाना पड़ जाए, मैं उसमें एक्सक्यूज़ नहीं कर सकती।
हम्म हम्म
हो सकता है कि मेरे पास में कभी काम, मतलब हो सकता है कि कुछ नॉर्मल, सब चीज़ नॉर्मल चल रहा है तो मैं आराम से बैठी हुई हूँ।
हम्म हम्म, हम्म।
कभी कोई ऐसा नहीं है, कोई पर्टिकुलर कोई ढांचा हमारे लिए तैयार नहीं है। आपको हर सिचुएशन को हर प्रकार से डील करना आना चाहिए।
मैंने एक इंटरव्यू लिया था, एक आईएएस ऑफिसर हैं, आईएएस दिव्यांशु निगम करके, वो मेरे साथ व्हाट्सएप में कनेक्टेड थे ना, तो उनकी पोस्टिंग हो गई है साउथ में।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मैंने देखा उनको लिटरली कि वो ना तमिल सीख रहे थे, पूरे लैंग्वेजेस ऐसे लिख के कैसे लिखा जाता है, कैसे किया जाता है।
हम्म। हम्म।
So it's not an excuse कि आप नॉर्थ से हो, साउथ से हो, कहीं भी आप चले जाओगे आपके लिए वो लैंग्वेज बैरियर होगा ही नहीं।
हम्म। हम्म। हम्म।
And that is what is required from an officer.
hmm. hmm. Officer, yes.
हम्म।
बहुत सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं।
जी।
पीएससी के पोस्ट में क्या प्रेफरेंस डालना चाहिए ताकि मतलब आगे के प्रिपरेशन के लिए भी टाइम मिल सके?
आ, वो डिपेंड करता है आपकी पर्सनैलिटी पे।
हम्म।
मीन्स अगर आ, इसमें मैं जनरल आंसर देती हूँ।
हम्म।
अगर आपको फील्ड, मैंने जैसे पहले ही बताया, आपको फील्ड जॉब पसंद है तो आप, अगर आपको फील्ड में रहना पसंद है तो फील्ड वाले आप पोस्टिंग लीजिए, आप डीएसपी बनिए। अगर आपको ऑफिस वर्क पसंद है तो आप ऑफिस वाली पोस्टिंग लीजिए। अगर आप आगे की प्रिपरेशन करना चाह रहे हैं तो आप निश्चित रूप से आपको रहेगा कि भाई मुझे फील्ड का काम कम करना है, तो आप अकाउंट ऑफिसर वगैरह की पोस्टिंग ले सकते हैं।
हम्म।
आप समाज कल्याण में भी जा सकते हैं, आप एसी ट्रैवल में भी जा सकते हैं। लेकिन आप ये मत समझिए कि आप वहाँ पे गए तो आपको फील्ड नहीं जाना पड़ेगा।
हम्म।
फील्ड तो आपको थोड़ा बहुत तब भी जाना पड़ेगा, मुझसे समाज कल्याण और एसी ट्रैवल में तो फिर भी जाना पड़ेगा, है ना। तो ये हाँ, लेकिन ये रहता है कि ये एक थोड़ा सा ऑफिस वर्क है इसमें, तो आपको आगे की प्रिपरेशन के लिए समय मिल जा मिल सकता है इसमें।
ओके। नेक्स्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है कि पर्सनल लाइफ और प्रिपरेशन वाले लाइफ को कैसे अलग करके रखें? कई बार मतलब ऐसा रहता है ना कि मिक्स करने लग जाते हैं और रात को जिस समय पढ़ना चाहिए तो फ़ोन पे रहते हैं, मतलब ऐसे कई प्रॉब्लम्स हैं। तो <laughs> कैसे इन दोनों को मिक्स नहीं करना चाहिए?
आपको अपने करियर से बड़ा कुछ नहीं होता, है ना।
हम्म।
आपके दिमाग में आपको ये चीज़ क्लियर होनी चाहिए कि मेरा करियर ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि मेरी वो पर्सनल लाइफ ज़्यादा इम्पोर्टेंट है।
बहुत
आपके पास में दो चॉइस है, आप दोनों में से कोई भी चॉइस चूज़ कर सकते हो।
हम्म।
मोस्टली आप पर्सनल लाइफ ही चूज़ करते हो, तो फिर आप करियर को क्यों सोचते हो कि करियर आपके साथ जस्टिस करेगा?
हम्म।
वो आपकी चॉइस है, आपकी पर्सनल चॉइस है। आप पर्सनल को चूज़ कर रहे हो कि आप करियर को चूज़ कर रहे हो? और अगर करियर को चूज़ कर रहे हैं तो बिना किसी इफ़ बट के, बिना किसी शिकायत के, बिना किसी बहाने के आप अपने करियर पे के लिए जो इम्पोर्टेंट है आप वो काम करिए।
हार्ड डिसीजंस लेने ही
लेने पड़ेंगे आपको, अगर आप अगर आप वो लाइफ चाहते हो तो। और अगर आप नहीं चाहते हो तो फिर आप आराम से सोइए, आराम से उठिए, आराम से घूमिए, मॉल जाइए, मूवीज़ देखिए, क्यों अपने आप को तकलीफ दे रहे हैं?
हम्म।
लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आ, आपको कुछ अचीव करना है और उसके लिए फिर मेहनत करनी है, तो आपको वो मेहनत तो करनी पड़ेगी। कोई भी चीज़ आपको इतनी आसानी से नहीं मिलती।
आप एंजॉय नहीं करते थे क्या? आप मूवीज नहीं जाते थे क्या प्रिपरेशन फेज में?
मैं बहुत इंजॉय करती थी, मैं बहुत इंजॉय करती थी। मेरे आप मेरे फ्रेंड सर्कल से आप पूछेंगे, मेरा एग्ज़ाम रहता था होली के दिन एग्ज़ाम, मतलब होली के जस्ट सेकंड डे एग्ज़ाम रहता था टेंथ का ट्वेल्थ का, तब भी मैं मैं फुल होली खेलती थी।
हम्म।
हाँ, लेकिन ऐसा होली खेलने के बाद मैं सो नहीं जाती, मैं बाकायदा होली खेलती थी।
हम्म। हम्म,
चार घंटे कितना होली खेलेगा बच्चा, चार घंटे होली खेलेंगे, उसके बाद में तो फिर हम हम पूरा पस्त हो जाते हैं। चार घंटे मस्त होली खेलती थी, आती थी, नहाती थी, थोड़ा बहुत रेस्ट करना रेस्ट करिए, उसके बाद प्रॉपर अपना टाइम पढ़ाई में देती थी।
और पीएससी के टाइम पे?
अगेन सेम चीज़ें। मुझे तो मूवीज़ का बहुत शौक है। मैं तो फ़र्स्ट डे मूवी वाली मतलब मुझे मूवी जाना रहता है। आज भी वो चीज़ है कि फ़र्स्ट डे मुझे अगर कोई मूवी आप अब तो वेब सीरीज़ वगैरह आ गई है, तब तो और अब आदत गंदी हो गई है।
हम्म हम्म
तो जिस दिन कोई वेब सीरीज़ आई है, मैं फ़र्स्ट डे देखती हूँ। और ये मेरी आदत पहले से है, शुरुआत से, कॉलेज कॉलेज भी नहीं बोलना चाहिए, स्कूल टाइम से ही है ये चीज़। अब हम बिलासपुर में रहते थे तो यहाँ पे इजली अवेलेबल थी सारी चीज़ें।
हम्म
तो ये तब से आदत है। हाँ लेकिन ये है कि वो तीन घंटे के बाद में चौथे घंटे मेरी पढ़ाई में जाता था। मीन्स आप चार पाँच घंटे आप अपने इंटरटेनमेंट के लिए दे दिए सप्ताह भर में।
हम्म
सप्ताह भर में पाँच घंटा आप निकाल लिए सेक्रीफाइस कर लिया आप अपना, लेकिन उसके बाद फिर आपका पूरा ध्यान अपनी पढ़ाई में होना चाहिए। मैं बहुत इंजॉय करती थी। इवन आज भी अपनी लाइफ को मैं बहुत इंजॉय करती हूँ, लेकिन हाँ जब मेरा काम अगर आ गया तो कई बार आ, मेरे फ्रेंड्स लोग कंप्लेन भी करते हैं कि तू फ़ोन नहीं उठाती तो मैं बिल्कुल नहीं उठाती।
हम्म।
अगर मैं काम पे हूँ, मैं ऑफ़िस में हूँ, ऑफ़िस मोड पे हूँ, तो मेरे लिए फ़र्स्ट प्रायोरिटी मेरा काम है। और आपको ये चीज़ आपको अपनी लाइफ में बतानी पड़ेगी कि आपकी फ़र्स्ट प्रायोरिटी क्या है। मैं नहीं करती वैसा, और ना ही मैं जब पढ़ाई करती थी तब भी नहीं। और मुझे नहीं लगता कि कोई भी करियर किसी भी इंटरटेनमेंट से अगर दोनों में कंपेयर करें तो छोटा है। आपका करियर ही बड़ा है और इंटरटेनमेंट तो लाइफ लॉन्ग होते रहेगा।
बहुत सही मैम। अभी रात के एक बज रहे हैं और अभी भी लोगों के कमेंट्स आ रहे हैं कि ये बताइए ये क्या होगा, इसको क्या करें।
<laughs>
Ask ma'am on how to focus whole year without demotivating and what was her big motivational point. मतलब ये एक अलग है कि साल भर कैसे मोटिवेटेड रहें, साल भर कैसे एनर्जेटिक रहें,
<laughs> आप खुश रहिए, आप खुश रहिए, आप अपने आप को खुशी का बहुत सारा रीज़न दीजिए। आपको कभी कुछ लगता है, अगर मान लीजिए, ठीक है मैं मानती हूँ इस चीज़ को कि हर दिन एक जैसा नहीं होता, हर पल एक जैसा नहीं होता, तो आप कहीं पे भी किसी मंदिर में चले जाओ, वहाँ पे जब भजन होता रहता है ना तो झूम के नाच दो और उसके बाद फिर वापस आइए। फिर आपको फिर जो आप बोल रहे हो ना डिमोटिवेशन और बाकी डिप्रेशन, वो सारी चीज़ें फिर सॉल्व हो जाएँगी।
क्योंकि ये रिलेटेड भी है ना, आप जब एंजॉय करते हो तो हॉर्मोन्स ही ऐसे रिलीज होते हैं कि आपको अच्छा अच्छा लगता
हाँ हाँ अच्छा लगता है। निगेटिव चीज़ों से बिल्कुल मैं स्ट्रिक्टली इस चीज़ को बोलूँगी, निगेटिव चीज़ों से, निगेटिव पीपल से, निगेटिव थॉट्स से, जो भी ऐसी चीज़ें जो आपको उदास करती हैं, जो ऐसी चीज़ें जो आपको आपका मतलब आपको अपने करियर में आपको पीछे खींचती हैं, आप सबसे दूर रहिए, सबसे दूर रहिए। कोई इंपॉर्टेंस नहीं रखता वो आपकी लाइफ में, बिल्कुल भी नहीं।
सही बात है।
लेकिन हम क्या करते हैं, हम उसी चीज़ को फोकस करते हैं।
हम्म।
हम उसी चीज़ को पॉइंट करते हैं। मतलब अगर दस, दस हमारे पास में अगर कोई चीज़ आया, उसमें सात खुशी होगा और तीन अगर कुछ बुरी चीज़ होंगी, तो हम बुरी चीज़ को याद रखते हैं।
हम्म।
हम वो सात खुशियों को याद नहीं रखते। बदलना पड़ेगा दिमाग, माइंड सेटअप थोड़ा चेंज करना पड़ेगा। वो सात खुशियों को याद रखिए। सात भी नहीं है, एक ही खुशी है ना लाइफ में, उस एक ही खुशी को याद रखिए।
हम्म।
कुछ चीज़ें दुख को याद रखने की जरूरत नहीं है।
कई लोग बोलते हैं ना मेरे साथ मेरे साथ ये नहीं है, मेरे पास ये नहीं है, ये नहीं है। उनको कई बार कहता हूँ आपके पास जो है उस चीज़ को देखो, आपके माँ बाप आपको सपोर्ट कर रहे हैं, बहुत बड़ी बात है।
बहुत बड़ी बात है ये। अगर सपोर्ट नहीं भी कर रहे हैं तो भी अच्छा है।
नहीं, कोई तो है आपके पास, हमेशा कोई ना कोई रहता है।
नहीं, मैं अगर मैं दोनों ही रीज़न में जाऊंगी कि अगर आपको सपोर्ट नहीं भी कर रहे हैं तो भी अच्छा है, तब तो आपके पास में एक अच्छा खासा चैलेंज है कि आप उनको प्रूफ करके दिखाओ कि आपको लगता था ना कि मैं नहीं कर पाऊंगा, मैं कर लिया।
हम्म। हम्म। हम्म।
दोनों ही चीज़ें आपके पास में।
सही बात है। एक और question, should we enroll ourself to long term mains test series which runs from June to, मतलब बहुत ही स्पेसिफिक है, जून से नवंबर तक होने वाले लॉन्ग टर्म टेस्ट सीरीज में एनरोल हो जाना चाहिए?
नहीं नहीं, बिल्कुल टेस्ट सीरीज तो मुझे लगता है कि आपको करना ही चाहिए, चाहे वो लॉन्ग टर्म हो चाहे शॉर्ट टर्म हो, कोई सा भी टर्म हो, क्योंकि आप जितना ज़्यादा एग्ज़ाम दिलाओगे, क्या होता था ना, आप याद करिएगा हमारे जो पेरेंट्स हैं ना वो बोलते हैं, मेरे पापा भी बोलते थे इस चीज़ को, तो ज़्यादा से ज़्यादा परीक्षाएं दिला, ठीक है, अरे जो भी चीज़ है तू फॉर्म भर, तू परीक्षा दिला।
हम्म। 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 हम्म।
उसका अर्थ ये होता था कि आप जब ज़्यादा परीक्षा दिलाओगे ना तो आपका डर खत्म हो जाता है, आपको मैनेजमेंट्स आने लगते हैं, आपको ट्रिक्स समझ में आने लगते हैं, आपको एग्ज़ाम का पैटर्न समझ में आने लगता है, आपको आ, वो गेसिंग लगाने लग जाते हो, आप गेस पेपर आप खुद ही तैयार कर सकते हो।
हम्म।
तो इसलिए बोला जाता था।
हम्म।
अब जब आज की जनरेशन में जब वो इतने सारे हमारे पास टेस्ट सीरीज अवेलेबल हैं तो बिल्कुल दिलाने चाहिए। जितना ज़्यादा आप टेस्ट सीरीज दिलाओगे आपको ये सब फायदे होंगे।
हम्म।
हम्म।
पर्क्स एंड अलाउंसेस क्या क्या मिलते हैं आपको? क्योंकि ना यहाँ पे जो एक स्टूडेंट को सबसे पहले दिखता है ना वो यही है कि क्या क्या मिलेगा, गाड़ी, बंगला, क्या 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 रहता है।
सब चीज़, सब चीज़, रिस्पेक्ट,
हम्म।
अपॉर्चुनिटीज, रिस्पॉन्सिबिलिटीज, गाड़ी और बंगला के साथ में ये सब चीज़ें मिलती हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
बहुत अच्छी लाइफ, वेल सेटल्ड लाइफ, और आप जो भी अच्छी चीज़ इमेजिन कर सकते हो वो सारी चीज़ें।
हम्म। हम्म। उसी के साथ एक रिक्वेस्ट भी आया हुआ है इसी के लिए कि एक अलॉटेड हाउस टूर चाहिए हम लोगों को।
<laughs> अच्छा ओके, ये ये इस टाइप की डिमांड फर्स्ट टाइम हुई है।
कि हमको देखना है कि आ, कैसा हाउस रहता है ताकि हम ये अपने आप को वहाँ पर रह के इमेजिन कर सकें।
नहीं, ये तो वास्तव में ये बहुत प्राउड की चीज़ होती है, बहुत गर्व होता है इस चीज़ों में। जब आप उस कैबिन में आप जाते हो, जब आप उस चेयर में जाते हो, जब आप समाज में उस रूप में जाते हो, तो वास्तव में बहुत गर्व की अनुभूति होती है और बहुत वो जो फीलिंग होती है ना, वो बहुत अलग टाइप की होती है। मैं बिल्कुल इस चीज़ पे विचार करूँगी हाउस टूर पे।
हम्म। <laughs> एक अच्छा क्वेश्चन है मतलब ज़्यादा डिस्कस नहीं होता। कई लोगों का ये मानना रहता है कि सुबह उठ के ही पढ़ना चाहिए, रात को नहीं पढ़ना चाहिए या ब्रह्म मुहूर्त में पढ़ना चाहिए, ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं। तो आप क्या कहेंगे कि ये क्या है, ये कंसेप्ट ये सही है कि अपने अकॉर्डिंग पढ़ना चाहिए? इसके बाद।
देखिए, ये क्या होता है ना कि पर्सन टू पर्सन डिफर करता है।
हम्म।
बहुत सारे लोग होते हैं जिनको सुबह समझ आता है, सुबह उनका दिमाग ज़्यादा अच्छा चलता है, सुबह वो ज़्यादा ग्रास्प कर सकते हैं चीज़ों को, ज़्यादा अच्छा समझ सकते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
बहुत सारे लोग होते हैं जो मेरे जैसे होते हैं जिनको रात में समझ में आता है, रात में उनका दिमाग ज़्यादा काम करता है।
हम्म। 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 हम्म।
तो ये कोई एक ऐसा कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है।
हम्म।
आपको जिस समय जो चीज़ समझ में आती है आप वो करिए। आपको अल्टीमेटली ये है कि आपको समझ में आना चाहिए, पढ़ाई होनी चाहिए आपकी। तो आप बिल्कुल ऐसा मत सोचिए कि मैं सुबह पाँच बजे नहीं उठ पाया मतलब मेरा तो ज़िंदगी ख़राब हो गया, या फिर मैं तो कुछ कर ही नहीं पाऊँगा, मैं तो नालायक ही हूँ। तो नहीं, आपका जो टाइम, आप जिस टाइम पे आप कंफर्ट, जैसे बहुत सारे लोग हैं जो दोपहर में नहीं पढ़ पाते, मतलब दोपहर में उनको इतनी नींद आती है कि वो नहीं पढ़ पाते, है ना।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन बहुत सारे लोग होते हैं जो दोपहर में पढ़ते हैं।
हम्म।
तो ये सबका अलग अलग है। जिस टाइम पे आप कंफर्टेबल हो आप उस टाइम पे आप काम करो। जैसे अभी हमारा इंटरव्यू हो रहा है, कितना बजे रात को? डेढ़ बज गया।
रात को अभी हाँ
हाँ, तो डेढ़ बजे हमारा इंटरव्यू हो रहा है, हम इस टाइम पे कंफर्टेबल हैं तो हमारे इस टाइम पे हो रहा है। तो ये हर व्यक्ति का अलग अलग होता है। तो आप अपने आप को टाइम बाउंड अदर के हिसाब से मत करिए।
आपको अपना स्ट्रेंथ पहचानना पड़ेगा, आप किस समय कंफर्टेबल है, दोनों पता रहना चाहिए और वो सबके लिए डिफरेंट रहता है।
आपको अपनी स्ट्रेंथ वीकनेस दोनों दोनों आपको पता होनी चाहिए। हम्म, सबके लिए अलग है, कोई ज़रूरी नहीं है कि आपका जो है वो मेरा भी रहे, है ना।
हम्म, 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 हम्म। एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन अभी मेरे को फिर से ध्यान में आ गया कि अम, आप लोग दंगे कैसे हैंडल करते हैं? अगर कोई ऐसा सिचुएशन आ जाता है तो आपका कैसा वहाँ पे रोल रहता है, आप कैसे चीज़ों को हैंडल करते हैं? क्योंकि कई लोग अपने आप को ना इमेजिन नहीं कर पाते उस सिचुएशन में, अगर ऐसा हो गया कुछ तो मैं क्या करूँगी, ऐसा टाइप का, तो कैसे हैंडल करते हैं?
हम्म। एक्चुअली में क्या होता है ना कि मान लीजिए कुछ इस टाइप का लॉ एंड ऑर्डर वाली सिचुएशन बनती है, तो हमारे पास भी बहुत सारा सपोर्ट होता है, पूरी पुलिस की टीम होती है हमारे साथ में।
हम्म। हम्म।
और जब अगर इस टाइप का कोई सिचुएशन बनता है तो जब हम जाते हैं ना वहाँ पे, तो आप बोलते नहीं लोग गाड़ी चाहिए, ये चाहिए, तो वो वहाँ पे आप जब उस उस गाड़ी की इतनी गरिमा होती है कि आप जब जाओगे तो वहाँ पे अगर कुछ उस टाइप का सिचुएशन बना है उपद्रवी वाला, तो पाँच मिनट तो वो रुक जाते हैं, है ना।
हम्म। हम्म। हम्म।
उस, उस मैंने बोला ना कि इतनी गरिमा तो है कि आप जाओगे, आप रहोगे वहाँ पे, तो वो लोग पाँच दस मिनट रुक जाएंगे। उसके बाद फिर टोटल आपका कन्विंसिंग पावर डिपेंड करता है, आप किस तरीके से कन्विंस कर रहे हो उसको, आपको खुद को उस चीज़ का नॉलेज है कि नहीं।
हम्म।
मान लीजिए अगर वो किसी पर्टिकुलर किसी सब्जेक्ट को लेके अगर वो उपद्रव कर रहे हैं, तो सब्जेक्ट के बारे में आपको जानकारी है कि नहीं। जब आप उस चीज़ों को जानोगे, समझोगे, आपको पता रहेगा कि वो क्यों कर रहे हैं वैसा, तो आप उनसे कम्युनिकेट कर पाओगे।
हम्म।
और अगर प्रॉपर कम्युनिकेशन होता है तो उनको भी समझ में आता है कि नहीं भाई मैडम को पता है ये चीज़, है ना, मैडम जो बोल रही है वो फिर समझ के बोल रही है, तो वो भी उन चीज़ों को समझते हैं।
हम्म।
और फिर वो बातचीत जब होती है, कम्युनिकेशन होता है दोनों तरफ से, उनकी तरफ से भी होता है, आपकी तरफ से भी होता है, तो बातचीत से फिर समस्या का समाधान हो जाता है। कोई भी दुनिया में कोई भी ऐसी समस्या नहीं है जिसका समाधान बातचीत से नहीं हो सकता। हाँ, बस ये है कि आपको भी वही तर्क प्रस्तुत करने पड़ेंगे जो तर्क लॉजिकली हो, बाय लॉ हो, मतलब कुछ भी हवे हवाई में फेकोलॉजी नहीं करना है, ठीक है ना, ताकि वो तर्क से सामने वाला संतुष्ट हो।
हम्म। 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 हम्म।
अगर वो तर्क से संतुष्ट नहीं होगा आपका, तो फिर वो आपकी बातों को नहीं समझ पाएगा और उसके बाद उसका फेथ भी, विश्वास भी आपके ऊपर क्रिएट नहीं हो पाएगा। और वो तर्क तब क्रिएट होगा, मैंने बोला ना हर चीज़ के जड़ में ज्ञान है, वो तर्क भी तब आएगा जब आपको उस विषय वस्तु का ज्ञान होगा।
हम्म। हम्म।
तो आपको ज्ञान होना चाहिए, ज्ञान होगा तो ये सारी चीज़ें होंगी।
हम्म। अच्छा अच्छा।
जी।
ऑलमोस्ट हम लोगों ने बहुत सारे क्वेश्चंस और सारे डाउट्स कवर कर लिए, तो थैंक यू सो मच आपने इतना टाइम दिया।
Thank you.
एंड एक फाइनल मैसेज चाहिए आपकी तरफ से सारे स्टूडेंट्स के लिए, जो आपको लगता है कि इस पूरे प्रिपरेशन फेज का और इस लाइफ का मतलब सार है, जिसको आपको ध्यान रखना चाहिए और ये आप हमेशा कैरी करके चले अपने साथ।
आप हमेशा पॉजिटिव रहें। लाइफ में कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी समस्या, कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जो आपके करियर से बड़ी है, आपकी लाइफ से बड़ी है, आपसे बड़ी है। तो हमेशा अपने आप को प्रायोरिटी में रखिए, अपनी चीज़ों को, आपके पास में जो भी संसाधन है, जो भी चीज़ें आपके पास अवेलेबल है, उसे बेस्ट करने का प्रयास करिए। अगर आपको आज का समय दिया गया है, इस एक घंटे में आप जो भी अपना बेस्ट कर सकते हो, आप उसको बेस्ट करने की कोशिश करिए। अवेलेबल संसाधन, रिसोर्सेज की बात करें तो अब तो वो समय नहीं रहा कि आ, हमको इस पर्टिकुलर ये बुक अगर हमको नहीं मिल रही तो हम नहीं पढ़ पाएंगे। आपके पास यूट्यूब है, बहुत सारी चीज़ें अवेलेबल हैं इंटरनेट पे, आप उनसे रिसर्च करिए, उनसे पढ़ाई करिए। मतलब कोई भी ऐसा एक्सक्यूज़ हमारे पास अवेलेबल नहीं है आज के टाइम पे कि हमको ये टेस्ट सीरीज़ नहीं मिल रहा है। आपके पास में N number of test series है, अगर आप ऑनलाइन जाओगे तो आपके पास में रिसोर्सेस हैं, सारी चीज़ें आपके पास में। बस ये है कि शिकायतें कम करिए, निगेटिव चीज़ों से दूर रहिए, खुश रहिए, थैंकफुल रहिए, जो गॉड ने जिस सारी चीज़ों को दिया वो सब के लिए थैंकफुल रहिए और इन्जॉय करिए। That's it.
Thank you so much, thank you so much इस चीज़ के लिए कि आपने अपना वैल्यूएबल टाइम दिया।
Thank you.
और जितने लोग भी यहाँ पे सुन रहे हैं, अभी डेढ़ बजे रहे हैं रात के, और इसके बाद भी वो एनर्जी और वो जो वाइब्स हम लोग यहाँ पे महसूस कर रहे हैं ना, उसकी बात ही अलग है। एंड हम ये चाहते हैं कि आप हमें हमेशा याद रखें। इसके लिए आ, हम आपके लिए कुछ छोटे छोटे गिफ्ट्स लेके आए हुए हैं, ताकि आप मतलब अपने सामने रखें और कभी भी देखें तो लगे कि हाँ mentors gyan में आए हुए थे करके।
बिल्कुल बिल्कुल। ओह वाह,
तो कुछ छोटे गिफ्ट्स हैं।
सो क्यूट, बहुत सुंदर है।
ये मतलब सपना रहता है लोगों का कि हाँ,
बिल्कुल, ये सपना रहता है इसकी, ये इसकी पावर ना बहुत है, बहुत ज़्यादा है,
है ना, हम्म।
बहुत सुंदर। और ये इसको कितना प्रिसाइज करके इसको बनाया गया है।
और भी कुछ? बहुत ज़्यादा, मतलब यहाँ तक इसका ये मतलब गेट भी खुलता है, ऐसा है ये देखिए।
गेट भी वाह
<laughs> कि आप एंटर भी कर सकते हैं इसके अंदर।
बहुत बढ़िया। यहाँ पे जो हमारे अभ्यर्थी है ना, उनको अपना ना, नाम रख देना चाहिए इसके अंदर।
हाँ।
अब एंटर तो नहीं कर सकते, तो ऐसा करके इसके अंदर नाम रख देना चाहिए।
हम्म हम्म
<laughs> जैसे मान लीजिए मैं रहती अगर, तो मैं यहाँ पे अपना नाम डाल के रखे रहती ताकि ये मुझे मोटिवेट करे।
हम्म हम्म बिल्कुल। तो बस इसको अपने सामने रखिएगा ताकि हम आपको याद आ सकें।
हम्म, बहुत बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बढ़िया।
वैसे तो ये कन्वर्सेशन ही इतनी इटर्नल रही है ना कि आई थिंक ऐसे कन्वर्सेशन आपने पहले नहीं वो की होगी, एकदम ही डिफरेंट।
हम्म। बिल्कुल, जो इंटरव्यूज होते हैं वो एक पर्टिकुलर एक फ्रेम पे होता है।
हम्म
एक क्वेश्चंस होते हैं, 25 क्वेश्चन, 30 क्वेश्चंस के बंडल होते हैं और वही क्वेश्चंस रिपीट होते हैं।
हम्म
लेकिन ये वाले जो हमारी बात, मुझे, मैं इसको इंटरव्यू नहीं बोलूँगी, हमारी जो बातचीत हुई तो ये तो इंटरव्यू से बहुत आगे जाके हुई है।
हम्म हम्म
मतलब ये कन्वर्सेशन था हमारा, जिसमें शायद मैं भी बहुत सारी चीज़ों को ऐसा बोली जो इंटरव्यू में नहीं होता है।
हम्म कन्वर्सेशन नहीं होता है।
जी।
ये बिल्कुल ही डिफरेंट टाइप का कन्वर्सेशन रहा है, तो जो भी एंजॉय कर रहा है बिल्कुल कमेंट सेक्शन में आप लोग बताइएगा कि अगर और ऐसे ही इंटरव्यूज़ और कन्वर्सेशंस आपको चाहिए। एक और गिफ्ट है मैम, ये आप रखिएगा अपने सामने।
थैंक यू. बिल्कुल, बहुत खूबसूरत है।
एंड एक लास्ट और है, ये आपके मतलब सामने में रख सकते हैं, पेन होल्ड कर सकते हैं।
वाओ, thank you so much, बहुत बढ़िया। ये आई थिंक किसी भी सिविल सर्वेंट को या फिर अ, किसी भी अभ्यर्थी को देने के लिए सबसे बेस्ट है।
हम्म गिफ्ट है।
बहुत मतलब सबसे बेस्ट गिफ्ट है। Thank you so much. Thank you.
Thank you ma'am आपको कि आपने वक्त दिया और यहाँ पर आए। एंड uh, हाँ, बहुत बहुत सारी चीज़ें चल रही थी आज दिन भर में हम लोग टाइम के लिए, पर फिर भी आपने टाइम दिया, मुझे बहुत अच्छा लगा उस चीज़ के लिए।
Thank you so much. मुझे भी बहुत अच्छा लगा, आप लोगों से बात करके बहुत अच्छा लगा।
Thank you so much ma'am and thank you so much ma'am, फिर से बहुत अच्छा लगा।
Thank you,
एंड आप लोगों को भी अगर ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक bye bye, thank you, have a nice day, thank you.
thank you.